Hello students and जय हिंद, welcome you all to Magnet Brains, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां क्लास वन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक एंड बियॉन्ड आपको सारा quality educational content exclusively free of cost provide कराया जाता है। मतलब ये कि यहाँ कभी ऐसा नहीं होता कि आपको किसी सब्जेक्ट के एक या दो चैप्टर पढ़ने के लिए मिले, एक्सेस करने के लिए मिले और उसके बाद आपसे ये बोला जाए कि भाई बचा हुआ कंटेंट अगर आपने देखना है तो या तो आपको उसके लिए किसी तरीके की कोई फ़ीस देना पड़ेगी या कोई पेड सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा। ऐसा Magnet Brains पर नहीं होता। Magnet Brains प्रतिबद्ध है आप लोगों तक सारा quality educational content exclusively free of cost लेकर आने के लिए, जिसकी मदद से आप लोग आप ना सिर्फ अपने एग्जामिनेशन में अच्छे से अच्छा परफॉर्म कर सकें, बट साथ ही साथ आप लोगों की सब्जेक्ट्स की अंडरस्टैंडिंग अच्छी डेवलप हो, कंसेप्ट की अच्छी क्लैरिटी डेवलप हो और अच्छे मार्क्स आप लोग लेकर आएँ। प्लस आप इस नॉलेज की मदद से अपने करियर्स में अच्छा परफॉर्म करें, अच्छे अच्छे पदों पर पहुँचें और देश की तरक्की और उन्नति में आप लोग भी अपना एक योगदान दें, आपका भी अपना एक कॉन्ट्रीब्यूशन हो। यही Magnet Brains का ध्येय है और इसी को ध्यान में रखकर हम लोग आगे बढ़ रहे हैं एंड इसी नोट पे हम अपने आज के सेशन की शुरुआत करेंगे। तो आज का जो अपना सेशन रहने वाला है, इसमें हम लोग क्लास ट्वेल्थ की हमारी जो history की किताब है, पहली जो किताब है, इसके थर्ड चैप्टर के ऊपर सैम्पल पेपर जो इस थर्ड इसके जो इसका जो थर्ड चैप्टर है उसके ऊपर जो बेस सैम्पल पेपर है उसको सॉल्व करेंगे। जैसा कि आप लोगों को पता है कि सीबीएसई ने सेशन 2022-23 के लिए आपका 2022-23 के लिए आपका सीबीएसई ने अपने सैंपल पेपर्स को जारी कर दिया है। तो उसमें एक पूरा का पूरा ब्लूप्रिंट जो है बता दिया है कि क्वेश्चन पेपर जो है history का किस तरीके से आने वाला है, क्या उसमें क्वेश्चंस रहेंगे, क्या उसमें मार्किंग स्कीम रहेगी, कितने सेक्शंस में वो क्वेश्चन पेपर डिवाइड होकर आएगा, ये सारी बातें सीबीएसई ने बता दी हैं। हमने उस पर्टिकुलर सैम्पल पेपर को जो सीबीएसई ने जारी किया था उसको भी सॉल्व किया था एंड साथ ही साथ उसके बाद हमने आपको बताया था कि Magnet Brains उसी फॉर्मेट के ऊपर आपके लिए सैम्पल पेपर्स की एक पूरी सीरीज लेकर आएगा। तो उसी सीरीज में फिर जो है आ, सबसे पहले हम लोग चैप्टर चैप्टर वाइज जो है सैंपल पेपर सॉल्व कर रहे हैं। एक एक चैप्टर के ऊपर हम लोग उसी फॉर्मेट में जो है सैंपल पेपर्स बना रहे हैं और लेकर आ रहे हैं ताकि आप लोगों की अच्छे से जो है इस फॉर्मेट में प्रैक्टिस हो सके। और उसी सीक्वेंस को कंटिन्यू करते हुए आज जो अपनी क्लास ट्वेल्थ की history का जो तीसरा चैप्टर है या फिर जो तीसरी थीम है उसके ऊपर बेस्ड जो सैंपल पेपर है वो हम आपके सामने लेकर आए। So now without any further ado ये we begin. इसको आप सॉल्व करना हम लोग जो है शुरू करेंगे। उसके पहले मैं आपको एक बात और बताना चाहूंगा कि Magnet Brains आपकी तैयारी अच्छे से अच्छी हो सके इसके लिए सैंपल पेपर सॉल्यूशंस भी आपके लिए प्रोवाइड करवाता है, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स भी लेकर आता है, एनसीईआरटी सॉल्यूशंस भी लेकर आता है, ताकि किसी तरीके की, की कोई कमी जो है आपकी प्रिपरेशन में ना रह, रह जाए और आप अच्छे से अच्छा जो है एग्जाम वगैरह में परफॉर्म कर सकें। सो चलिए अब शुरू करते हैं सैंपल पेपर को सॉल्व करना। सबसे पहले जो जनरल इंस्ट्रक्शंस हैं और जो जनरल बातचीत है हम लोग वो देख लेंगे। उसके बाद में फिर किस तरीके से अपने को सॉल्व करना है, क्या आपके डूज एंड क्या डोंट्स रहने वाले हैं उसके बारे में बातचीत करेंगे and then will be solving the questions. चलें शुरू करते हैं सर।
तो सबसे पहले अपने को जनरल इंस्ट्रक्शंस की बातचीत करनी है। आ, ये जो पेपर अपना रहने वाला है इसको सॉल्व करने के लिए अपने को तीन घंटे का टाइम मिलेगा, या फिर यूँ बोलूँ कि इसको सॉल्व करने के लिए अपने को 180 मिनट जो है वो दिए गए हैं। पहली चीज़, इसी टाइम पीरियड में आपको प्रश्न पत्र अपना पढ़ना है, सवालों को समझना है और सवालों के जवाब देना है। और इस क्वेश्चन में जो इस क्वेश्चन पेपर के जो मैक्सिमम मार्क्स आपको मिलने वाले हैं वो मिलने वाले हैं अस्सी, एट्टी के करीब एट्टी मार्क्स का जो है ये आपका टोटल पेपर जो है रहने वाला है। अब ये पूरा का पूरा क्वेश्चन पेपर पांच सेक्शंस में डिवाइडेड है, section A, section B, section C, section D और सेक्शन ई। ये पांच सेक्शंस में जो है डिवाइड होकर ये क्वेश्चन पेपर आपको मिलेगा और उसमें कुल मिलाकर चौंतीस सवाल या थर्टी फोर क्वेश्चंस जो है वो आपसे पूछे गए। ठीक है जी, सारे के सारे सवाल कंपलसरी हैं, यानी कि चौंतीस के चौंतीस सवाल आपको करने हैं, इसमें से एक भी क्वेश्चन आप छोड़ नहीं सकते। कई बार होता है ना पेपर में आपको आठ सवाल पूछे गए और बोला कि पांच सवाल कोई भी इनमें से कर दो, तीन सवाल छोड़ दो, तो वैसी कहानी यहाँ पर नहीं है। चौंतीस सवाल पूछे गए और चौंतीस के चौंतीस सवाल करना पड़ेंगे, एक भी सवाल जो है आप इसको छोड़ नहीं सकते। ये सारे के सारे सवाल जो है पांच सेक्शंस में आपको डिवाइड कर कर पूछे गए। कुछ सवाल इसमें इन चौंतीस सवालों में से या इन थर्टी फोर सवालों में से कुछ क्वेश्चंस आपके सेक्शन ए में है, कुछ सेक्शन बी में है, कुछ सेक्शन सी में है, कुछ सेक्शन डी में। तो देख लेते हैं किस तरीके से इन क्वेश्चंस को इन अलग अलग सेक्शंस में डिवाइड किया गया। सेक्शन ए जो है इसमें आपको क्वेश्चन नंबर वन से लेकर क्वेश्चन नंबर 21 तक देखने के लिए मिलने वाले हैं और ये सारे के सारे एमसीक्यूज क्वेश्चन रहने वाले हैं, यानी कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन रहने वाले हैं और हर एक सवाल का आपको एक नंबर मिलेगा। फिर समझिएगा, सेक्शन ए में इक्कीस सवाल पूछे गए हैं, थर्टी फोर क्वेश्चंस में से इक्कीस सवाल, आउट ऑफ these thirty four questions, इन चौंतीस में से इक्कीस सवाल जो हैं पहले सेक्शन में ही आपको देखने को मिलेंगे। और ये इक्कीस सवाल कैसे सवाल हैं? ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस हैं, हर एक सवाल एक नंबर का है, फैक्चुअल सवाल है, एक क्वेश्चन आपको पूछा जाएगा, चार ऑप्शंस आपको दिए जाएंगे, इन चार में से कोई एक ऑप्शन सही होगा और उसके लिए आपको एक नंबर जो है वो मिलने वाला है। तो इस तरीके से आपके पहले सेक्शन में सबसे ज्यादा क्वेश्चंस आपको देखने के लिए मिलेंगे, इक्कीस सवाल। अब अगला आता है section number B. Section number B में क्वेश्चन नंबर बाईस से लेकर क्वेश्चन नंबर सत्ताईस तक आपको कुल मिलाकर छह सवाल देखने के लिए मिलेंगे। ये जो छह सवाल हैं बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस और सत्ताईस, ये छह सवाल, हर एक सवाल तीन तीन नंबर का है, यानी कि कुल मिलाकर ये सेक्शन आपका अठारह नंबर का हो जाता है। और हर एक सवाल जो है आपको साठ से अस्सी वर्ड से ज्यादा में नहीं लिखना है, छह से आठ लाइनों से ज्यादा नहीं लिखनी है, मैक्स टू मैक्स आप जो है छह या आठ लाइनें लिखें, उससे ज्यादा आपको इसमें नहीं जाना है। ठीक है जी, तो सेक्शन बी में छह सवाल आपको देखने को मिलते हैं, हर एक सवाल आपका तीन नंबर का है और इस हिसाब से देखा जाए तो मैक्सिमम नंबर इस सेक्शन के बनते हैं अठारह। इसके पहले वाले में इक्कीस सवाल थे और हर एक सवाल एक नंबर का था, इसलिए आपके मैक्सिमम नंबर बनते थे इसमें इक्कीस। अगला जो सेक्शन आता है उसमें तीन सवाल पूछे गए हैं, अट्ठाईस, उनतीस और तीस। ये तीनों क्वेश्चंस जो है वो लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस हैं और हर एक क्वेश्चन के आपको आठ नंबर दिए जाएंगे। आपसे एक्सपेक्टेड यह है कि जो सवाल है वो आप तीन सौ से तीन सौ पचास शब्दों से ज्यादा में उसका जवाब आप ना लिखें, या तीन सौ टू तीन सौ पचास वर्ड से ज्यादा कि आपको जो है लिमिट एक्सीड नहीं करनी है। मतलब यह है कि यहां, यहां पर आप मैक्स टू मैक्स एक जो पन्ना है आपका उसका एक आगे वाला पोर्शन और मैक्स टू मैक्स उसके पीछे वाला पोर्शन लगभग आप इतना भर सकते हैं, इससे ज्यादा आप ना जाएं, ये आपसे एक्सपेक्टेड है।
अब यहां पे हर एक सवाल आठ नंबर का है, तो आठ तिया चौबीस, एट थ्री ट्वेंटी फोर, तो मैक्सिमम ये सेक्शन आपका बनता है ट्वेंटी फोर मार्क्स का। चले आगे देखते हैं। इसके बाद आपका सेक्शन नंबर डी आता है, इसमें तीन सवाल हैं, thirty one, thirty two, thirty three। ये तीन क्वेश्चंस जो हैं आपके सोर्स बेस्ड क्वेश्चंस हैं। सोर्स बेस्ड क्वेश्चंस का मतलब यह है कि हर एक सवाल आपका चार, इसमें आपको एक पैराग्राफ देखने को मिलेगा, उस पैराग्राफ को पढ़ना है और उसके बाद में उसके ऊपर दो तीन सवाल पूछे गए उनका जवाब आपको देना है। हर एक जो सवाल है आपका वो चार नंबर का है। चार मार्क्स के क्वेश्चन में अब आपसे दो सवाल पूछे, तीन सवाल पूछे, वो एग्जामिनर की मर्जी है, मगर पैराग्राफ पढ़वाएगा पहले, उसके बाद उस पर दो तीन सवाल बनाएगा और वो सारे सवालों को जो समय आपको चार नंबर टोटल एक सवाल में मिलेंगे। तो इसी तरह से इकतीस के चार, बत्तीस के चार, तैंतीस के चार, तो कुल मिलाकर आपको ये जो सेक्शन है फोर थ्री ट्वेल्व, बारह मार्क्स आपको टोटल यहां पे मिलना है। लास्ट आता है आपका section number E. Section number E में सिर्फ एक सवाल है और वो आपका मैप बेस्ड क्वेश्चन रहने वाला है और ये क्वेश्चन पांच नंबर का आएगा। मैप बेस्ड क्वेश्चन रहेगा और ये क्वेश्चन आपका पांच नंबर का जो है आने वाला है। इसमें दो सवाल आपसे पूछे जाएंगे या थर्टी फोर्थ क्वेश्चन के दो पार्ट्स होंगे। एक पार्ट में तो वो आपसे बोल देंगे कि भैया ये फलानी फलानी जगहों के नाम है, इनको आप मैप के ऊपर आइडेंटिफाई करो, और ये आपकी जो जगहें हैं वो ऐसी आउट ऑफ the random नहीं पूछी जाएंगी, हवा में आपसे नहीं पूछी जाएंगी। आपका जो, uh, जो, जो पर्टिकुलर चैप्टर है या फिर जो भी आपका आपने पढ़ा हुआ है उसमें से कहीं से किसी कंटेक्स्ट में जो है इन जगहों का जिक्र आया होगा तो इनको पूछा जाएगा। पहला। दूसरा, आपको एक पर्टिकुलर जगह के डिस्क्रिप्शन दिया जाएगा और एक जगह को मार्क किया जाएगा मैप के ऊपर ए बी सी। उस, आ, अब वो जो जगह का डिस्क्रिप्शन दिया जा रहा है जिसको मैप पर मार्क किया गया ए बी सी के द्वारा, जो, जो भी आपका अल्फाबेट इस्तेमाल किया गया उस जगह का फिर आपको नाम लिखना है। इस तरीके से इसमें दो सब पार्ट होंगे और ये आपको उसी मैप के ऊपर जो है बताने हैं जो आपका आंसर बुक में अटैच किया गया है। इस तरीके से जो है आपको ये चौंतीस सवाल कर कर खत्म करना है। तो ये आखिरी सेक्शन जो है वो पांच नंबर का आपका रहने वाला है। ओवरऑल आपको किसी भी तरीके की कोई चॉइस इस सैंपल पेपर में, इस क्वेश्चन पेपर में देखने के लिए नहीं मिलेगी, मगर कहीं पर अगर कोई इंटरनल चॉइस वगैरह होगी तो वो आपको देखने को मिलेगी। जैसे लॉन्ग आंसर में एक क्वेश्चन है आपका, उसमें आपको दो क्वेश्चंस दे दिए कि आप या तो एक कर दो या फिर वो नहीं करना तो दूसरा वाला कर दो, ऐसे आपको इंटरनल चॉइस मिलेगी, मगर ओवरऑल आपको कोई चॉइस नहीं मिलेगी। यानी कि चौंतीस के चौंतीस सवाल कर कर आना है, आपको छोड़ नहीं सकते। इसके अलावा अगर कहीं पे किसी सवाल के लिए कुछ एडिशनल इंस्ट्रक्शंस चाहिए, कुछ एडिशनल इंफॉर्मेशन वगैरह है, तो वो भी जो है आपको प्रोवाइड कराई जाएगी आ, उस पर्टिकुलर क्वेश्चन के साथ में। तो इस तरीके से जो है अपना ये क्वेश्चन पेपर का ये फॉर्मेट अपना पूरा बनाकर इन्होंने अपने को दिया हुआ है। अब ये क्वेश्चन पेपर करना कैसे है पहले वो डिस्कस कर लेते हैं और उसके बाद में फिर इस क्वेश्चन पेपर को करना हम लोग शुरू करेंगे। देखिए इस क्वेश्चन पेपर को हम लोग इस पर्टिकुलर फॉर्मेट में करेंगे। सबसे पहले हम लोग इस क्वेश्चन पेपर में सेक्शन ए जो है इसको खत्म करेंगे। सेक्शन ए खत्म करने के बाद में हम लोग सेक्शन ई की तरफ में जंप करेंगे। सेक्शन ई को करने के बाद में हम लोग सेक्शन सी को खत्म करेंगे और सेक्शन सी को करने के बाद में हम लोग सेक्शन बी या सेक्शन डी में से पहले किसी एक को निपटाएंगे और उसके बाद जो आखिरी बचेगा उसको करेंगे। पहले अगर आपने सेक्शन डी कर दिया तो आप सेक्शन बी करोगे और अगर आपने सेक्शन बी कर दिया तो आप सेक्शन डी करोगे, जैसा आपको ठीक लगे। अब ये जो तरीका है इस तरीके से आपको क्वेश्चन पेपर सॉल्व करना है, ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूं इसकी बात कर लेते हैं। कई लोग ऐसे हैं कि भैया पहले सेक्शन ए करेंगे, फिर सेक्शन बी करेंगे, फिर सेक्शन सी करेंगे, फिर सेक्शन डी करेंगे और उसके बाद में सेक्शन ई करेंगे, सीक्वेंस में चलेंगे। आप ये क्यों बता रहे हो कि पहले ए कर दो, फिर ई कर दो, फिर सी कर दो, फिर ये कर दो, ये फॉर्मेट क्यों फॉलो करना है या फिर ये पैटर्न क्यों फॉलो करना है, इसके बारे में बात करते हैं।
सेक्शन ई में आपसे 21 सवाल पूछे गए, हर एक सवाल जो है वो एक नंबर का है और ये फैक्चुअल सवाल है। इसमें ना तो आपको कुछ लिखना है ना कुछ दिमाग लगाना है। फैक्चुअल सवाल है, या तो आपको आता है या फिर आपको नहीं आता है। ये भी नहीं है कि आप यहाँ पे कुछ लिख कर आओ तो सामने वाला एक में से आपको आधा नंबर दे दे या फिर उसमें से आपको जो है one point two, zero point two five marks दे दे, ऐसा भी नहीं होना। आपको पूरा एक नंबर मिलेगा अगर आपने सही किया, और अगर आपने गलत किया तो आपको एक नंबर भी नहीं मिलेगा, जीरो मार्क्स मिलेंगे। तो ये फैक्चुअल क्वेश्चन है, ना इसमें कुछ लिखना है ना इसमें दिमाग चलाना है, सिर्फ आपको एक क्वेश्चन पढ़ना है, चार ऑप्शन दिए गए और आपको एक जो है टिक करना है। अब यहां पर ये पढ़ने में अगर आपकी रीडिंग स्किल्स कितनी भी खराब हो, अच्छी स्किल्स हो तब तो अच्छी बात है, वेल एंड गुड है, 15-20 मिनट में खत्म हो जाएगा। मगर अगर आपकी स्किल्स कितनी भी खराब हो, मैक्स टू मैक्स आपको ये 21 सवाल पढ़ के इनका जवाब देने में 30 मिनट से ज्यादा नहीं लगेंगे। अगर बहुत ज्यादा आप आराम से भी चलते हो तो भी आप 30 मिनट से ज्यादा नहीं लोगे। और यहां पर एक बात यह है कि अगर आपने सवाल कर दिया तो आपको पता है कि इसका मार्क मिलना ही मिलना है। तो अगर आपने 21 के 21 सवाल सही कर दिए तो 21 मार्क्स आपके फिक्स हो जाएंगे, 21 नंबर जो है आपके डेड श्योर हो गए, इसमें से फिर एक भी नंबर आपका कटना नहीं। अब इस तरीके से जब आपको पता है कि आपके पक्के हैं मार्क्स, तो एक कहीं ना कहीं कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ जाता है, एड्रेनालाइन का रश जो है वो आपके अंदर बढ़ना शुरू होता है, आप एक अलग कॉन्फिडेंस में आते हो और उसके बाद में जो है पेपर के ऊपर उस पॉजिटिविटी का एक अलग असर आपको देखने को मिलता है। अब ये करने के बाद में आपको सेक्शन ई पर इसलिए जंप मारना है क्योंकि सेक्शन ई में भी कुछ लिखने के लिए नहीं है। सेक्शन ई में कोई अपने को बड़ी बड़ी बातें बखान नहीं करनी है, बड़े बड़े पैराग्राफ नहीं लिखने, कोई अपने को कुछ नहीं करना है। सेक्शन ई में आपने को दो सवाल पूछे गए, एक ही सवाल के दो पार्ट्स हैं बेसिकली। एक में आपको दो तीन जगहों के नाम बताएं, मैप के ऊपर आप उनको बना दो, और दूसरा एक जगह का डिस्क्रिप्शन दिया गया है, उसको मैप के ऊपर ए बी या सी किसी अल्फाबेट की मदद से उसको मार्क किया गया, उस जगह का नाम आप लिख दीजिए। इससे ज्यादा कुछ नहीं करना। तो बेसिकली यहां पर भी आपको करने के लिए कुछ नहीं है। मैप बेस्ड क्वेश्चन में भी या तो आपको आता है या फिर आपको नहीं आता। तो कुल मिलाकर यहां से भी जो है आपके मैक्सिमम नंबर सिक्योर हो जाएंगे। और ये तो दो मिनट का भी काम नहीं है, बस आपको जगह देखनी है, मैप के ऊपर उसको पॉइंट करना है। चलो पांच मिनट मान लो कि आपको सोचने में थोड़ा वक्त लगा, मगर पांच मिनट से ज्यादा नहीं लगेंगे। तीस पैंतीस मिनट में आपके 26 नंबर या तो सिक्योर हो गए या 26 में से जितना आप सही कर कर आते हो, 21 22 23 24 जो भी है वो मैक्सिमम नंबर अपने सिक्योर हो गए। यहां पर नंबर कट नहीं सकते अगर आपने सही सही किया है। यहां पर सामने वाला अपनी मर्जी से नहीं चला सकता आपको कि आपने कितना ही अच्छा लिखा हो मगर वो पूरे मार्क्स नहीं देके कुछ ना कुछ काट ले, वो नहीं हो सकता यहां पर। तो 26 नंबर जब अपने सिक्योर हो गए, अपन कॉन्फिडेंस में है कि यार ये तो कोई काट ही नहीं सकता, उसके बाद में आपका कॉन्फिडेंस लेवल जो है वो एकदम नेक्स्ट लेवल पर चला जाता है और आप अच्छे से जो है फिर आपका बचा हुआ पेपर कर पाते हो। अगर यहीं पर आप प्रेशर में आ गए तो फिर बाकी भी जो है पेपर वगैरह अपना खराब होता है या फिर उतना अच्छी क्वालिटी का नहीं आता, इसलिए ये चीज जो है फॉलो करेंगे। इसके बाद अपन सेक्शन सी पर इसलिए आएंगे क्योंकि सेक्शन सी में अपने को तीन सवाल करने हैं, लंबे सवाल हैं, सोच कर लिखना है, इत्मीनान से लिखना है, अच्छा जवाब देना है और 24 नंबर है। यहां से ह्यूमैनिटीज का सबसे बड़ा रोना शुरू होगा कि अपने को पूरे नंबर नहीं मिलेंगे। आठ नंबर का सवाल है तो आठ में से आठ जनरली जो है एग्जामिनर्स नहीं देते हैं, सात दे देंगे, साढ़े सात दे देंगे, बहुत अच्छा लिखा, आठ नंबर नहीं देंगे। यहां से लड़ाई यह है कि एग्जामिनर से मैक्सिमम से मैक्सिमम नंबर जो अपने को फेच करना है, मैक्सिमम से मैक्सिमम नंबर अपने को उससे निकालना है। इसके लिए अब अपने को अच्छे से जवाब देना है, इत्मीनान से जवाब देना है, सुकून से जवाब देना है और बढ़िया से बढ़िया लिखना है। तो अब अगर आप यहाँ चालीस पैंतालीस मिनट भी खराब करते हो तो भी कोई इश्यूज नहीं है। तीन सवालों के जवाब देने हैं, इत्मीनान से अगर आप दोगे जवाब, 24 नंबर का अपना ये सेक्शन है, 24 में से इन तीन सवालों में अगर आपको सात सात नंबर भी मिलते हैं तो 21 नंबर और साढ़े सात साढ़े सात भी मिलते हैं तो लगभग साढ़े बाईस नंबर के आसपास जो है आप सिक्योर कर लोगे। तो इसमें से मिनिमम 21 नंबर के आसपास जो है आप निकाल सकते हैं, 24 में से मिनिमम 21 नंबर के आसपास आप सिक्योर कर सकते हैं। सेक्शन बी 12 नंबर का है, सेक्शन बी 18 नंबर का है, सेक्शन डी जो है 12 नंबर का है। दोनों में आप कितना भी अच्छा करोगे, आप कुल मिलाकर यहां पर जितना सिक्योर कर रहे हैं उससे कम नंबर ही जो है आपको यहां पर मिलेंगे। प्लस आपके पास अगर इनको पहले करोगे, यहां पे टाइम, अगर यहां पे टाइम खराब करोगे, यहां टाइम कम बचा तो फिर इन क्वेश्चंस की क्वालिटी कॉम्प्रोमाइज होगी। तो फिर यहां पर जो है 24 में से 20 नंबर से कम, 17, 15, 14 इस तरीके के नंबर आपको मिलेंगे, तो आपका स्कोर ओवरऑल खराब होगा। इसलिए सेक्शन सी की तरफ जाना और इन तीन बड़े बड़े क्वेश्चंस को आपको सबसे पहले जो है निपटा देना है, ये अपना फैक्चुअल क्वेश्चंस करने के बाद। अब यहां पर आपने इंश्योर होगा कि आपने अच्छे जवाब दिए, सामने वाला बहुत ज्यादा नंबर नहीं काट पाएगा। फिर आपकी मर्जी है कि आप सेक्शन बी पर जाते हो या सेक्शन डी पर जाते हो। कई लोग ये बोलेंगे कि लिखते लिखते बोर हो गए या हाथ दर्द करने लगे, अब अपन थोड़ा सा रेस्ट ले लेते हैं, तो सेक्शन डी में आप पैराग्राफ पढ़ के फिर छोटे छोटे जवाब देना है, वो भी हो जाएगा। और उसके बाद फिर आप जो है छह सवालों के जवाब राइटिंग, आप, आपकी छह सवालों के आंसर राइटिंग कर दीजिए। या फिर ये कई लोग बोलेंगे कि लिखते लिखते एक रिदम बन गई तो अपन लोग अब जो छह सवाल है इनको पहले कर देते हैं, सेक्शन डी पे उसके बाद जाएंगे, वो आपकी मर्जी है। यहां तक मगर आप ये पैटर्न फॉलो करो, उसके बाद आपको सेक्शन डी करना है आप सेक्शन डी करिए, आपको सेक्शन बी करना है आप सेक्शन बी करिए, वो आपकी मर्जी है। मगर यहां तक जो इस पर्टिकुलर पैटर्न को आपको फॉलो करना है। या इसके बाद में आप सेक्शन बी करने के बाद सेक्शन डी पे भी जा सकते हो, सेक्शन डी करने के बाद आप सेक्शन बी पर भी जा सकते हो। इस पर्टिकुलर पैटर्न को, इस पर्टिकुलर फॉर्मेट को आपको फॉलो करना है। चलें आगे बढ़ते हैं। एक बात अब करेंगे थोड़ा सा आंसर राइटिंग के बारे में कि किस तरह से अपने को आंसर राइटिंग करनी है, क्या इसके डूज हैं, क्या इसके डोंट्स हैं, एंड then फिर हम लोग क्वेश्चन पेपर सॉल्व करना शुरू करेंगे। चले देखते हैं सर। आंसर राइटिंग में देखिए अपने को दो तीन बातों का ध्यान रखना है। सबसे पहले तो अपना जो भी जवाब अपन लोग लिखेंगे, अपनी कोशिश रहेगी कि अपन जहां तक हो सके हेडिंग्स वगैरह के साथ में अपने जवाब वगैरह बनाएं। कोई भी आप एक हेडिंग वगैरह बनाएं अपने आंसर में या फिर सब हेडिंग्स वगैरह बनाएं और उसके बाद में जो है आप अपना जवाब वगैरह लिखना शुरू करें, पहली चीज। दूसरी बात यह कि जहां तक हो सके अपने को अपने सवालों के जवाब जो है वो पॉइंट्स में देने हैं, जहां तक हो सके अपने को अपने सवालों के जवाब पॉइंट्स में लिखने हैं। ये आ, आ, बुलेट फॉर्मेट में या बुलेट पॉइंट्स वगैरह के फॉर्म में जो है आप अपना जवाब दें, और पॉइंट्स को भी जितना आप शॉर्ट या जितना क्रिस्प रख सकें उतना बेटर रहेगा। तीसरी चीज़ ये कि अगर कहीं पर कोई इसमें ऐसी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आते हैं जो आप चाहते हैं कि एग्जामिनर पढ़े ही पढ़े, तो उसको आपने हाईलाइट करना है, उसको आपने इस तरीके से अंडरलाइन कर देना है या किसी भी तरीके से आपको उसको हाईलाइट करना है। जहां तक हो सके हमको अवॉइड करना है, जहां तक हो सके हमको अवॉइड करना है पैराग्राफ्स में लिखना। पैराग्राफ राइटिंग जहां तक हो सके अवॉइड करनी है। अगर कहीं पे कोई सवाल आ गया कि शॉर्ट नोट लिखिए या फिर पैराग्राफ्स वगैरह लिखना मजबूरी है ऐसे वगैरह में या इस तरीके की, तो फिर एक अलग बात है, मगर जहां तक हो सके अपने को पैराग्राफ में लिखने से बचना चाहिए। उसकी वजह यह है कि पैराग्राफ में आपने कितना भी अच्छा जवाब लिखा हो, मगर पैराग्राफ्स के साथ में दिक्कत यह आती है कि आपको पूरा पैराग्राफ पढ़ना पड़ेगा सवाल का का जो जवाब है उसका कंटेक्स्ट समझने के लिए। पूरा अगर आप नहीं पढ़ोगे तो आपको कंटेक्स्ट समझ में नहीं आएगा। बीच में से कहीं पे आप देखो, ऊपर नीचे कहीं पर अगर आप थोड़ा बहुत देखो तो आपको कंटेक्स्ट जो है समझ में नहीं आएगा। तो पूरा पैराग्राफ पढ़ना पड़ता है अगर आपको कंटेक्स्ट समझना हो, और इतना वक्त जनरली लोगों के पास में होता नहीं है। एग्जामिनर भी क्योंकि बहुत सारी कॉपियां चेक करना है और बार बार एक ही तरीके के जवाब जो है उसको देखने को मिल रहे हैं, तो फिर वो इतना ज़्यादा देखेगा नहीं ध्यान से। अब पैराग्राफ में आपने आंसर कितना भी अच्छा लिखा हो, पाँच में से साढ़े चार, चार पॉइंट सात पाँच के हिसाब का आंसर लिखा हो, बट वो क्योंकि लगातार एक रिदम में बना हुआ है, वो पूरा देख नहीं रहा है, या पूरा वो एक्सपीरियंस टीचर है तो एक नज़र में उसको समझ में आ जाता है कि क्या लिखा है क्या नहीं लिखा। अब उसने एक नज़र मारी, पैराग्राफ है, उसका एक माइंडसेट बना हुआ है, उसने आपको साढ़े चार की जगह पता चला तीन नंबर दिए तो अपना नुकसान हो गया और वो आगे बढ़ गया, क्योंकि एक माइंडसेट बना है कि पैराग्राफ में मैक्स टू मैक्स इतने नंबर दूंगा, ऐसे ज्यादा नहीं दूंगा। इसकी जगह अगर आप यहाँ पे अपना नुकसान हो जाएगा। अब इसकी जगह अगर आप बुलेट फॉर्मेट में लिखोगे, आप हेडिंग्स का इस्तेमाल करोगे, पॉइंट्स का इस्तेमाल करोगे और फैक्ट्स को हाईलाइट कर दोगे, तो हेडिंग्स पर उसका नजर, उसकी नजर जरूर जाएगी। दूसरा, आपके पॉइंट्स वगैरह जो है उसमें दो चार भी पढ़ के उसको समझ में आ जाएगा क्वालिटी कैसी क्या है, और उसमें अगर आपने फैक्ट्स को हाईलाइट किया होगा तो उससे एक अंडरस्टैंडिंग मिल जाएगी कि आंसर की क्वालिटी कितनी है, कितनी गहराई जो है इसके सवाल के जवाब में है। तो यहां से होगा ये कि आपका जो जवाब है उसको एक समझ में आ जाएगा, एक्सपीरियंस क्योंकि टीचर तो होते ही हैं, तो उससे समझ में आ जाएगा कि नहीं यार लड़के ने जवाब अच्छा दिया है। अब साथ में यह है कि इससे भले ही वो पूरा पढ़े या ना पढ़े, आपके मार्क्स अच्छे आएंगे। इसके अलावा जहां तक हो सके अगर किसी क्वेश्चन में कुछ गुंजाइश वगैरह है तो आप डायग्राम्स वगैरह का इस्तेमाल करें। अगर कहीं पर कोई गुंजाइश है तो आप डायग्राम्स वगैरह का इस्तेमाल कर लें, पहली चीज तो ये। दूसरी चीज ये कि जहां तक हो सके आप आ, आप डायग्राम्स वगैरह का इस्तेमाल करें, कहीं पर अगर हो सकता है तो मैप वगैरह बना दें। इस तरीके की चीजें वगैरह जो है अगर आप कर सकते हैं तो उसका भी जो है फायदा आपको देखने के लिए मिलता है, इसका भी एक एडवांटेज आपको देखने के लिए मिलता है। अब ये किस कंटेक्स्ट में मैं बोल रहा हूँ डायग्राम और मैप का इस्तेमाल करना, जैसे जैसे हम लोग क्वेश्चंस वगैरह करेंगे तब इसको हम लोग ज्यादा अच्छे से समझेंगे। तो ये अपने कुछ डूज हैं, ये अपने कुछ डोंट्स हैं, इसका अपने को ध्यान रखना है और इस पैटर्न को अपन फॉलो करेंगे। पहले सेक्शन ए करेंगे, फिर सेक्शन ई करेंगे, फिर सेक्शन सी करेंगे और उसके बाद में सेक्शन बी या सेक्शन डी में से कोई करेंगे। मैं जो फॉलो करता हूं वो ये है, सेक्शन सी के बाद सेक्शन डी करता हूं, लास्ट में मैं सेक्शन बी सॉल्व करता हूं। तो इस पर्टिकुलर फॉर्मेट में जो है अब हम लोग चलेंगे एंड इस तरीके से जो है अपने को क्वेश्चन पेपर अपना पूरा सॉल्व करना है। So now without any further ado here we begin. अब जो है हम लोग क्वेश्चन पेपर अपना सॉल्व करना शुरू करते हैं सेक्शन ए के साथ में, और पहला क्वेश्चन जो है वो आपके सामने ये रहा। चलें देखते हैं सर। तो पहले क्वेश्चन में इन्होंने हमसे पूछा है how many types of marriages were considered good by Dharmashastras. धर्मशास्त्रों में कितने तरीके की जो मैरिजेस थी उनको अच्छा समझा जाता था। तो इसका जो जवाब है, धर्मशास्त्र में चार तरीके की जो शादियां थी उनको अच्छा समझा जाता था। धर्मशास्त्रों में चार से ज़्यादा तरीके की शादियों का वर्णन किया गया है, मगर कुल मिला के चार तरीके की शादियां जो थी उनको अच्छा माना जाता था। तो जो ऑप्शंस दिए गए हैं कि how many types of marriages were considered good by Dharmashastra, eight four three two, इसमें जो सही जवाब है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कि भाई चार तरीके की शादियां थीं जिसको अच्छा समझा जाता था। पहला क्वेश्चन, उसका सही जवाब है option number B, that is four. अगला क्वेश्चन।
How many types of marriages are mentioned in Dharmashastras? धर्मशास्त्रों में कितने तरीके की मैरिजेस वगैरह को मेंशन किया गया है? ऑप्शन है एट, फोर, सिक्स एंड टू। तो इसका जो जवाब है वो है आठ तरीके की शादियां जो हैं धर्मशास्त्रों में मेंशन की गई हैं। और जैसे कि इसके पहले वाले सवाल में मैंने आपको जवाब दिया था कि चार तरीके की जो मैरिजेज हैं उसमें अच्छी मानी गई हैं, डिजायरेबल मानी गई हैं, गुड मानी गई हैं, और चार तरीके की जो मैरिजेस हैं उनको अच्छा नहीं माना गया, उनको कंडेम किया गया है। मगर हाँ, ये माना गया है कि ये भी चार तरीके होते हैं जिससे आप शादी कर सकते हैं। तो कुल मिलाकर आठ तरीके की शादियाँ, आठ, याद रखिएगा इस बात को, धर्मशास्त्र ने क्या बोला है, आठ तरीके की शादियां हो सकती हैं, इसमें से चार तरीके की जो शादियां हैं वो अच्छी मानी जाती हैं और चार तरीके की जो शादियां हैं वो अच्छी नहीं मानी जाती हैं। चलें, तो सही जवाब जो है क्वेश्चन नंबर टू का वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number three, which of these is the most important Dharmashastras? इनमें से सबसे इंपॉर्टेंट धर्मशास्त्र कौन सा है? ऑप्शंस हैं Manusmriti, Mahabharata, Rigveda, none of these. तो इसका जो सही जवाब है वो है मनुस्मृति। सबसे इंपॉर्टेंट धर्मशास्त्र अगर इनमें से कोई सा माना गया है तो वो आपका मनुस्मृति माना गया है। उसकी वजह यह है कि मनुस्मृति में जो बातें लिखी गई हैं वो बेसिकली एक लीगल टेक्स्ट का काम करती हैं, वो एक एक आप कह सकते हैं कि बाइंडिंग टेक्स्ट का काम करती हैं। तो मनुस्मृति क्यों इंपॉर्टेंट हो जाती है? क्योंकि एक लीगल टेक्स्ट है, ठीक है जी, इसमें आपके कानून वगैरह के बारे में बताया गया है या फिर लॉज के बारे में बताया गया है जो सोसाइटी के ऊपर अप्लाई किए गए किए गए थे। सोसाइटी के ऊपर या समाज के ऊपर जो कानूनों को लागू किया गया था वो सारे के सारे कानूनों का क्योंकि इसमें जिक्र जो है आपको देखने के लिए मिलता है, इसलिए मनुस्मृति जो है एक इंपॉर्टेंट टेक्स्ट हो जाता है, इंपॉर्टेंट, और इन सारे कानूनों को लागू किया गया, उसका एक असर भारत के समाज पर दिखता है। आज तक जो है कास्ट सिस्टम हो गया और इसके अलावा बाकी सारी चीजें हो गई, उसका कहीं ना कहीं एक असर जो है आपको देखने को मिलता है समाज के ऊपर। इसलिए सबसे इंपॉर्टेंट धर्मशास्त्र के तौर पर अगर हम लोग किसी एक पर्टिकुलर टेक्स्ट की बात करते हैं तो वो आपका मनुस्मृति है। महाभारत में कहानियों का जिक्र किया गया है, ऋग्वेद में ऋचा और बाकी सारी चीजें लिखी गई हैं, मगर जो एक चीज जिसका प्रभाव आपको आज तक देखने के लिए भारतीय समाज के ऊपर दिखता है वो आपकी मनुस्मृति है, क्योंकि इसके कानूनों को एक्चुअल में जो है समाज के ऊपर लागू किया गया था। क्वेश्चन नंबर थर्ड का सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए। अगला question, question number fourth, who won the battle of Mahabharata? Pandavas, Kauravas, Mauryans, Satavahanas. तो इसका जो सही जवाब है वो तो खैर हम सबको ही पता है, आसान सवाल है, पांडवों ने जो है महाभारत की लड़ाई जीती थी। अगला question number fifth, Sutta Pitaka is a religious text of. Sutta Pitaka जो है वो इनमें से किस सेक्ट का या इनमें से किस रिलीजन का जो है रिलीजियस टेक्स्ट है? हिंदुओं का, जैनों का, बुद्धिस्ट का या ज्यूज का, या फिर इनको कई बार हम लोग हिंदी में यहूदी भी बोलते हैं, यहूदियों का। तो इसका जो सही जवाब है कि भाई सुत्त पिटक जो है वो बौद्धों का या फिर बुद्धिस्ट जो हैं उनका एक रिलीजियस टेक्स्ट है, और इसमें हम लोगों ने बात भी करी है, ये जो पर्टिकुलर चैप्टर है चैप्टर नंबर थर्ड, इसमें हम लोगों ने इस बारे में बात भी करी है कि ये सुत्त पिटक में काफ़ी सारी चीज़ें वगैरह दी गई हैं, तो कहानियों के माध्यम से जो है बातों को किस तरीके से लोगों तक पहुंचाने की कोशिश की गई है, वो सारी बातें हम लोगों ने देखी थी। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का जो सही जवाब हो जाएगा वो है कि भाई सुत्त पिटक बौद्धों का रिलीजियस टेक्स्ट है।
अगला देखते हैं question number six, the archaeologist who excavated a village named Hastinapur in Meerut, Uttar Pradesh. वो इतिहासकार या फिर वो जो आर्कियोलॉजिस्ट थे जिन्होंने हस्तिनापुर नाम के गांव में खुदाई की थी मेरठ के पास में उत्तर प्रदेश में जाकर, उनका नाम क्या था? ऑप्शंस हैं बीबी लाल, M R Vats, R D Banerjee, R M Wheeler. इसका सही जवाब है बीबी लाल साहब जो हैं, इन्होंने जाकर हस्तिनापुर करके एक गांव पड़ता है मेरठ के पास, मेरठ जिले में, दिल्ली के पास में, वहां पर जाकर खुदाई वगैरह कर कर देखने की कोशिश करी थी, एक्सकेवेशन वगैरह कर कर कि उनको, क्योंकि कि वहां पर क्या मिलता है क्या नहीं मिलता, क्योंकि हस्तिनापुर शहर का जिक्र जो है बार बार महाभारत में कैपिटल के तौर पर आ रहा था और जिस इलाके में हस्तिनापुर कैपिटल का जिक्र किया गया था मेरठ भी बेसिकली उसी इलाके में पड़ता था। तो वहां पर अब एक गांव का नाम हस्तिनापुर होने से जो है आर्कियोलॉजिस्ट वगैरह की इच्छा जागी, वहां पे एक रुचि जागी, उन्होंने जाके वहां पे खुदाई वगैरह करी। हालांकि जिस तरीके के एक्सपेक्टेशंस थे उस तरीके के रिजल्ट नहीं मिले, मगर हाँ ये जरूर दिखा कि वहां पर आपकी लगभग तीन लेयर्स वगैरह जो थी वहां पर आपको देखने को मिली। उससे समझ में आया कि सत्रह सौ बीसी के पहले तक जो है वहां पे लोग वगैरह रह रहे थे। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो सही जवाब है वो है आपका doctor BB Lal. Question number six, option number A is the right answer. Next question की तरफ बढ़ते हैं, question number seven, the Chinese Buddhist monk Fa Xian visited India in. जो चाइनीज बुद्धिस्ट मॉन्क थे, जो चीन के आपके बौद्ध भिक्षु थे जिनका नाम फाजियान था, ये हिंदुस्तान कब आए थे? Early fourth century, early fifth century, early six century या फिर अर्ली सेवन सेंचुरी। तो इसका जो सही जवाब है वो है early fifth century common era में फाजियान साहब जो थे वो हिंदुस्तान आए थे। Early fourth fourth century before common era, early fifth century common era, early six century before common era, early seven century common era. तो इसका जो सही जवाब है early fifth century common era में फाजियान हिंदुस्तान आए थे। चलें अगला question, question number eight, who was the son of Hidimba and Bhim? Hidimba और भीम का जो बेटा था उसका नाम क्या था? ऑप्शंस हैं जरासंध, अभिमन्यु, घटोत्कच एंड बार्बरिक। इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन नंबर सी, घटोत्कच जो है वो हिडिंबा और भीम का बेटा हुआ करता था। क्वेश्चन नंबर एट का सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी। अगला question, question number nine, dash contain vivid descriptions of battle, forest, palaces and settlements. इसमें जो है आपको लड़ाइयों का, जंगलों का, महलों का और काफी सारी रिहाइशों का जो है बहुत विविड और एक काफी अच्छा डिस्क्रिप्शन जो है देखने के लिए मिलता है। ऑप्शन है मनुस्मृति, सुत्त पिटक, महाभारत और नन ऑफ the above. इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, महाभारत जो है इसमें आपको विविड डिस्क्रिप्शन देखने के लिए मिलता है, चाहे लड़ाइयों का हो जाए, जंगों का हो जाए, चाहे फॉरेस्ट का हो जाए, चाहे पैलेसेस का हो जाए या सेटलमेंट्स का हो जाए। तो ऑप्शन नंबर सी जो है क्वेश्चन नंबर नाइन का वो सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number ten, Panini's Ashtadhyayi is a work on. Panini साहब ने जो अष्टाध्यायी करके किताब लिखी है इसमें किस बात का को डील किया गया है या फिर ये जो काम है अष्टाध्यायी में जो काम किया गया है वो किस चीज से रिलेटेड रिलेटेड है? ऑप्शंस है Sanskrit grammar, Sanskrit history, Sanskrit mantras, Sanskrit plays. तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो है option number A, Sanskrit grammar. Panini ने जो अष्टाध्यायी लिखी है इसमें संस्कृत की व्याकरण का जो है नियम कायदों को बनाया गया है और उसके तहत फिर संस्कृत भाषा में, में व्याकरण का प्रयोग किया जाता है। तो क्वेश्चन नंबर टेन का जो सही जवाब है वो है ऑप्शन नंबर ए। अगला question, question number eleven, The earliest inscriptions were written in on which material? जो सबसे पुराने आपके इंस्क्रिप्शंस वगैरह देखने को मिलते हैं उनको इनमें से किस मटेरियल के ऊपर लिखा गया था? पेपर, मेटल, स्टोन्स, वुड। तो इसका जो सही जवाब है वो है स्टोन्स। पत्थरों के ऊपर जो है सबसे पुराने इंस्क्रिप्शंस वगैरह को लिखा गया था। क्वेश्चन नंबर 11 का जो सही जवाब है वो है ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number 12, which of the following was one of the duties of Kshatriyas? क्षत्रियों की इन, की जो है इनमें से ये जो, जो चार आपको बताई गई हैं इनमें से कौन सी जो है वो क्षत्रियों की ड्यूटी हुआ करती थी? ऑप्शंस हैं to perform sacrifices and give gifts, to teach Vedas, to trade and agriculture. तो इसका सही जवाब क्या है? To perform sacrifices and give gifts. ये जो है क्षत्रियों की प्राइमरी ड्यूटी हुआ करती थी। वेद पढ़ना भी जो है उनकी ड्यूटी में शामिल था, मगर पढ़ाना शामिल नहीं था, तो टीच वेदा नहीं हो सकता। व्यापार वगैरह जो है वो वैश्य कम्युनिटी की जिम्मेदारी जिम्मेदारी थी और एग्रीकल्चर वगैरह जो है वो भी उसके नीचे की जो कम्युनिटीज वगैरह थी उसकी जिम्मेदारी थी। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का जो सही जवाब है वो है ऑप्शन नंबर ए कि to perform gifts, to perform sacrifices and give gifts. ये जो है ये आपका क्षत्रियों की ड्यूटी मानी जाती थी। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए। चले अगला क्वेश्चन देखते हैं। Question number thirteen, the Brahmanas considered some people as being outside the system by classifying certain social categories as dash. जो ब्राह्मण्स हुआ करते थे वो कुछ लोगों को उनका जो चार वर्णों की वर्ण व्यवस्था थी उसके बाहर कंसिडर करते थे और इस तरीके के लोगों को उन्होंने एक सर्टेन सोशल कैटेगरी में डिवाइड किया था। उस सोशल कैटेगरी का नाम या फिर एक सर्टेन तरीके की सोशल कैटेगरी में उनको रखा करते थे। उस सोशल कैटेगरी का नाम क्या है? ऑप्शंस हैं किन फोल्क, वर्णास, अनटचेबल, मलेच्छास। तो इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन नंबर डी, मलेच्छ या मलेच्छास। ये जो पर्टिकुलर कैटेगरी हुआ करती थी लोगों की, इसमें ब्राह्मण उन लोगों को काउंट किया करते थे जो लोग चार वर्णों की वर्ण व्यवस्था से बाहर हैं या फिर जो चार जो आपका इंडियन सब कॉन्टिनेंट के बाहर के लोग हैं, जो आउटसाइडर्स हैं, उनको मलेच्छ बोला जाता था। तो ये मलेच्छ शब्द अगर इस्तेमाल हो रहा है, इसका इंडिकेशन यह है कि चार वर्णों की वर्ण व्यवस्था का ये हिस्सा नहीं है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन का जो सही जवाब है वो है ऑप्शन नंबर डी, मलेच्छ। अगला question number fourteen, Mandsaur stone inscription record the history of a guild of goldsmith, rathakarnas, potters, silk weavers. तो मंदसौर में जो आपको स्टोन इंस्क्रिप्शन मिला है वो कौन से गिल्ड की इतिहास को या history को रिकॉर्ड करता है? गोल्ड स्मिथ्स वगैरह हुआ करते थे जो सुनार थे उनके, रथाकार जो हुआ करते थे उनके, जो रथ वगैरह बनाते थे, पॉटर्स वगैरह जो थे उनके, या फिर सिल्क वीवर जो हुआ करते थे उनके। तो इसका जो सही जवाब है वो है option number D, that is silk weaver जो हुआ करते थे उनके इतिहास वगैरह को जब आप ढूंढोगे तो उसके जो गिल्ड वगैरह हुआ करता है, उनका जो गिल्ड हुआ करता था उनका, उसका डिस्क्रिप्शन आपको मंदसौर स्टोन इंस्क्रिप्शन पर देखने के लिए मिलता है। Question number fifteen, the number of varnas into which the shastras divided the society into. शास्त्रों ने समाज को कितने वर्णों में डिवाइड किया था? ऑप्शंस हैं टू, थ्री, फोर, फाइव। सही जवाब है चार वर्णों में जो है समाज को शास्त्रों ने डिवाइड किया था। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का सही आंसर बन जाएगा option number C, that is four. अगला, The janpad which was inhabited by the cousin Pandavas and Kauravas was that of. अब इनमें से कौन सा जो जनपद है इसको आपके पांडव और कौरव कौरव जो थे उन्होंने इनहेबिटेड कर रखा था। अपन ने पढ़ रखा है कि कई सारी आपकी महाजनपदें हुआ करती थी, तो इनमें से कौन सी जनपद जो है उसमें आपके पांडव और कौरव रहा करते थे, अब ये बताना है। ऑप्शंस हैं सुरासेना, मल्लाज, शाक्याज, कुरूस। तो इसका जो सही जवाब है वो है कुरु, या कई बार आपने सुना भी होगा कुरुवंश कुरुवंश करके जिक्र जो है उसमें आता रहता है। तो जो कुरुस आपका जो जो महाजनपद हुआ करती थी या जो कुरु जनपद हुआ करती थी उसमें आपके पांडव और कौरव रहा करते थे। क्वेश्चन नंबर 16 का सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी। अगला देखते हैं question number 17। According to the Sanskrit text Mahabharata, Duryodhan plotted to kill Dhritarashtra, Draupadi, Kauravas, Pandavas. तो आपका जो संस्कृत टेक्स्ट महाभारत है उसके अकॉर्डिंग दुर्योधन ने इनमें से किसको मारने का षड्यंत्र रचा था? इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, पांडव जो थे या पांडवास जो थे उनको उनको मारने का जो है षड्यंत्र धृतराष्ट्र ने रचा था। क्वेश्चन नंबर 17 का जो सही जवाब है वो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला question number 18, Families are usually part of larger network of people defined as relatives or to use a more, more technical term dash. Families वगैरह जो होती हैं या पहले भी हुआ करती थी वो आपका एक ज़्यादा लार्जर नेटवर्क होता है लोगों का, उसका पार्ट हुआ करती हैं, जिनको हम लोग कई बार सामान्य भाषा में रिलेटिव्स बोल देते हैं। इनके लिए जो ज़्यादा टेक्निकल टर्म इस्तेमाल होता है वो कौन सा है? ऑप्शंस हैं किनफोल्क, पैट्रिलिनी, मैरिज, पॉलीगैमी। तो समझिएगा बात को कि आपकी जो आपका जो परिवार है वो आपके रिश्तेदारों का एक कुटुंब है, उसका एक हिस्सा है या फिर एक सबसेट है। अब ये जो पूरे के पूरे आपके रिलेटिव्स या फिर आपके जो रिश्तेदारों का कुटुंब है, इसके लिए एक टेक्निकल शब्द इस्तेमाल होता है, उसका नाम अपने को बताना है। तो इसका जो सही जवाब है वो है option number A, kinfolk. Kinfolk जो है वो ज्यादा टेक्निकल टर्म है जो उस पूरे के पूरे नेटवर्क ऑफ पीपल, जिसको हम लोग कई बार हिंदी में कुटुंब बोल देते हैं, उसके आ, उसके लिए यूज किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 18 का सही जवाब हो गया ऑप्शन नंबर ए, किनफोल्क। अगला, according to the shastras only dash could rule the dash could rule the country. शास्त्रों के अनुसार सिर्फ इनमें से यही वाली जो कैटेगरी के लोग हैं वो आपका कंट्री के ऊपर रूल कर सकते हैं। ऑप्शंस हैं ब्राह्मण, क्षत्रियाज, वैश्य, शूद्राज। तो इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन नंबर बी, क्षत्रिय जो है सिर्फ वही रूल कर सकते हैं शास्त्रों के अनुसार। हालांकि हम लोगों ने इस बात को देखा था कि कई बार जो है ये आपका रूल एंड रेगुलेशन वगैरह टूटा था, कई बार जो है आपको पता चलता था कि ऐसे भी आपके रूलर्स आए हैं जो क्षत्रिय नहीं थे। क्वेश्चन नंबर 19 का सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी। अगला question number 20, which of these rulers followed endogamy. इनमें से कौन से रूलर जो है वो एंडोगैमी फॉलो करते थे? एंडोगैमी का मतलब क्या होता है? एंडोगैमी का मतलब होता है अपने ही कुटुंब में शादी करना। इसके लिए और ज्यादा जो कॉमन शब्द इस्तेमाल होता है वो है आपका कजन मैरिज वगैरह जो है वो करना। तो इनमें से कौन से जो रूलर्स थे वो एंडोगैमी किया करते थे, कजन मैरिज या फिर अपने ही जो है विद इन द फैमिली शादी करते थे। ऑप्शंस हैं Satavahanas, Pandavas, Mauryas, none of these. तो इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन नंबर ए, शतावनास जो थे वो एंडोगैमी का पालन किया करते थे, एंडोगैमी को फॉलो करते थे। Question number 20, option number A is the right answer. अगला question, question number 21, What was the objective of the team of V S Sukthankar? So V S Sukthankar साहब की जो टीम थी उनको क्या ऑब्जेक्टिव दिया गया था, उनको क्या जिम्मेदारी दी गई थी, उनको क्या काम जो है वो करना था। ऑप्शंस हैं prepare critical edition of Mahabharata, translate Mahabharata in the English language, prepare critical edition of Manusmriti, translate Manusmriti in Tamil. इसका जो सही जवाब है वो है prepare critical edition of Mahabharata. Critical edition of Mahabharata prepare करने की जिम्मेदारी वी एस सुक्तांकर साहब को दी गई थी और उनकी टीम को दी गई थी। क्रिटिकल एडिशन का मतलब ये होता है, इंग्लिश ट्रांसलेशन भर नहीं करना था आपको कि ट्रांसलेट कर दीजिए महाभारत को। इसमें होना यह था पूरे इंडियन सब कॉन्टिनेंट से जो अलग अलग जगहों पर आपको महाभारत की पांडुलिपियां मिलेंगी उसमें जो सबसे ज्यादा कॉमन चीजें हैं उन सबको आपने इकट्ठा करना है, उनका संकलन कर कर फिर उसका कंपाइलेशन बनाकर उसे ट्रांसलेट करना है और उसको जो है फिर आपको पब्लिश करना है। ये काम करने की जिम्मेदारी दी गई थी। क्रिटिकल ये 47 ईयर्स तक चलने वाला प्रोजेक्ट था जिसमें लगभग तेरह चौदह हजार के करीब पन्ने जो हैं, तेरह हजार के करीब जो पन्ने वगैरह हैं उनको पब्लिश किया गया था। तो क्वेश्चन नंबर 21 का जो सही जवाब है वो हो जाएगा option number A, that prepare critical edition of Mahabharata. चलें तो इस तरीके से अपना सेक्शन नंबर ए जो है वो खत्म होता है। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं सेक्शन नंबर ई की तरफ। मैंने जैसे कि आपको बता रखा है कि अपन लोग इस पर्टिकुलर पैटर्न को फॉलो करेंगे, तो सेक्शन ए अपना खत्म हो गया, 21 सवाल अपन ने कर दिए हैं। अब अपन लोग सेक्शन ई की तरफ जाएंगे। इसमें भी अपने को ज्यादा कुछ लिखने को है नहीं, यहां पर भी अपन लोगों ने कुछ लिखा विखा तो है नहीं, अपन ने सवाल पढ़े और सवालों के जवाब दिए हैं। आपने जो चार ऑप्शन थे उसमें से सही ऑप्शन को, को टिक किया है। लगभग आपके ऑप्शन नंबर, आपका जो सेक्शन नंबर ई में जो आखिरी सवाल है उसमें भी यही करना है कि कुछ जगहों को जो है आपको टिक करना है, कुछ जगहों के नाम लिखना है, चार पांच नाम लिखने के आपको पांच नंबर मिल रहे हैं। इसमें भी कुछ करने के लिए ज्यादा है नहीं, तो फिर अपन लोग इसकी तरफ बढ़ेंगे, फिर अपना सेक्शन नंबर सी की तरफ अपन आएंगे। तो अब हम लोग चलते हैं सेक्शन नंबर ए से डायरेक्ट सेक्शन नंबर ई की तरफ। सेक्शन ई को डिस्कस करेंगे, उसके बाद में फिर हम लोग आपका जो है दूसरा, उसके बाद फिर हम लोग आगे की बात करते हैं। तो ये आपका सेक्शन ई यहाँ पर आ गया, map based question, question number 34 जो आपकी पेपर का आखिरी सवाल भी है, इसको देखते हैं। तो मैप बेस्ड क्वेश्चंस में जो पहला पार्ट है क्वेश्चन नंबर 34 का, दैट इज 34.1, इस पर इन्होंने बोला है mark the following on the map, Mathura, Indraprastha and Ujjaini. अब अपने को इन तीन जगहों को जो है मैप के ऊपर मार्क करना है। मैप कौन सा है, ये आपको पेपर में जो है इस तरीके से एक मैप वगैरह बनाकर दिया जाएगा, उसके ऊपर आपको इन जगहों को मार्क करना है। तो पहला जो हिस्सा है उसमें अपने से सबसे पहले पूछा है कि भैया तुम मथुरा को मार्क कर दो, इंद्रप्रस्थ को मार्क कर दो और उज्जैनी को मार्क कर दो। तो देख लेते हैं, इंद्रप्रस्थ जो है वो आपका दिल्ली का जो आज का इलाका है वहां कहीं पे पड़ता है, तो दिल्ली आपको ये देखने को मिल गया, तो इंद्रप्रस्थ तो ये हो गया। इसी से नीचे की तरफ में आप चलते चले जाइए तो यहां कहीं पे आपको मथुरा देखने के लिए मिल जाएगा, ये जो है आपका मथुरा हो गया। और मध्य प्रदेश में आ जाइए आपका वेस्ट की तरफ के इलाके में, तो यहां कहीं पर जो है आपको उज्जैन देखने के लिए मिलता है, तो ये आपका उज्जैनी हो गया।
अब आप ये तो आपके तीन जगहों के नाम आ गए, ये मथुरा हो गया यहाँ पर नीचे, ये आपका दिल्ली के आसपास का जो क्षेत्र है ये आपका इंद्रप्रस्थ हो गया, और ये जो क्षेत्र वगैरह है ये आपका उज्जैन हो गया या फिर उज्जैनी हो गया, ठीक है। ये आपके तीन जगहों के नाम, अपन ने सिर्फ तीन जगहों के नाम लिखने थे, इसके अपने तीन नंबर अपने को ये मिल गए। तो मथुरा कर दिया, इंद्रप्रस्थ कर दिया, उज्जैन कर दिया, उज्जैनी पुराना जो नाम था उसका वो हो गया। अगला, on the same map outline, on the same outline uh, map outline uh, one place has been marked as A. It is considered the place where Hastinapur was situated. Name the present day modern name of the place. अब इसी मैप के ऊपर एक और एक जगह जो है उसको आपने ए नाम से मार्क करके रखा हुआ है। ये वो जगह है जिसपे माना जाता है कि यहाँ पर हस्तिनापुर सिचुएटेड था। आज की तारीख में इस जगह को किस नाम से जाना जाता है अपने को ये बताना है। तो अपन लोगों ने पढ़ा था कि भैया मेरठ का जो क्षेत्र है वहां पर आप मानते हो आज की तारीख में कि हस्तिनापुर सिचुएटेड है, तो ये जो जगह है इसको मेरठ बोलते हैं, ठीक है। ये जो जगह है ये आपका मेरठ कहलाती है। तो कुल मिलाकर ये चार नाम लिखने थे अपने को, और इसके ये दो नंबर का था, इसमें अपने पांच नंबर जो है पक्के हो जाएंगे। देख लेते हैं, सबसे पहले ये आपका इंद्रप्रस्थ का इलाका हो गया, दूसरा यहां नीचे थोड़ा सा उतर के आ जाइए, ये मथुरा हो गया, तीसरा ये यहां कहीं पे आप ये जो इलाका है यहां पे ये उज्जैन हो गया या उज्जैनी, और ये जो क्षेत्र है जिसको ये ए से मार्क किया है ये आज की तारीख में मेरठ कहलाता है। इसके बारे में मानना यह है कि यहाँ पर पहले यहाँ जो है इस जगह पे आपका हस्तिनापुर हुआ करता था। तो इस तरीके से ये अपन लोगों ने चार जगहों के नाम प्लॉट कर दिए और सेक्शन ई का जो अपना एकमात्र सवाल था वो खत्म हो गया। पांच नंबर ही अपनी किटी में और आ गए। तो सेक्शन ए जो है इसके इक्कीस नंबर और उसके बाद में सेक्शन ई जो है इसके पांच नंबर। हार्डली इसको पंद्रह बीस मिनट पच्चीस मिनट और बहुत आराम से करोगे तो तीस मिनट से ज्यादा जो है ये सेक्शन करने में नहीं लगना। और ये छब्बीस नंबर जो है अपने सिक्योर्ड है। यहाँ पे या तो आपको आता है या फिर नहीं आता वाली कहानी है, इसमें मार्क्स वगैरह नहीं कटेंगे। अब छब्बीस नंबर सिक्योर करने के बाद में हम लोग बढ़ते हैं सेक्शन सी की तरफ, और सेक्शन सी में से जितना हो सकेंगे उतने क्वेश्चंस हम लोग अचीव करने, जितना हो सकेगा उतना हम लोग अपने मार्क्स वगैरह अचीव करने की कोशिश करेंगे। तो जितना आपने अब यहाँ पे कम समय में किया है सेक्शन ए और सेक्शन ई को, उतना ही आप जो है आराम से वक्त लेकर चालीस पैंतालीस पचास मिनट में सेक्शन सी के तीन सवाल जो है आराम से इत्मीनान से निपटाएं और इसमें चौबीस में से जितने हो सकते हैं उतने नंबर वगैरह निकालने की कोशिश करें। इस ऑब्जेक्टिव के साथ में अपन लोग जो है आगे बढ़ते हैं। तो लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन में सेक्शन सी का पहला सवाल देखते हैं। इसमें पूछा गया है discuss whether Mahabharata could have been the work of a single author. अब आपको यह बताना है कि क्या आपको लगता है कि पूरी की पूरी महाभारत एक अकेले आदमी ने बैठकर लिखी होगी। जैसे कि कई बार जो है बोला भी जाता है कि वेद व्यास साहब जो है उन्होंने महाभारत को लिखी थी। कई बार महाभारत को एक और नाम से जाना जाता है जय संहिता।
तो पॉइंट ये है कि ये पूछा जा रहा है कि क्या ऐसा हो सकता है, आपको ऐसा लगता है इतना ही चैप्टर पढ़ने के बाद बात की महाभारत जो है इसको किसी एक आदमी ने लिखा था, किसी एक ऑथर ने लिखा था, ये चीज अपने को डिस्कस करनी है। तो इसका जो जवाब है अब हम लोग देना शुरू करते हैं। तो ये जो सवाल है कि भाई क्या लगता है महाभारत जो है एक सिंगल ऑथर के द्वारा लिखी गई थी या नहीं लिखी गई थी, इसको डिस्कस करो। तो इसका जवाब आप इस तरह से देना शुरू करें कि भैया इस पर्टिकुलर बात को लेकर कि क्या महाभारत एक आदमी ने लिखी है, एक से ज़्यादा लोगों ने लिखी है, कितने वक्त में लिखी गई है, किस कालखंड में लिखी गई है, इस बात को लेकर बहुत सारे व्यूज जो हैं वो आपको देखने को मिलते हैं। ऑथर ऑफ द महाभारत को लेकर आपको बहुत सारे व्यूज देखने को मिलते हैं। स्कॉलर्स वगैरह ने जो आपका पूरा स्टडी किया उसके बाद में कुछ एक पर्टिकुलर थ्योरी रखी है सामने, अब जो अपने को किताब में पढ़ाई गई है उसके बारे में हम लोग बातचीत करते हैं। ऐसा माना जाता है, स्कॉलर्स ऐसा बिलीव करते हैं कि महाभारत की जो मूल कहानी है इसको कंपोज करने के पीछे जिन लोगों का हाथ है वो उनको कहा जाता है सुतास। सुतास कौन होते थे? चैरियटियर बार्ड्स। चैरिटियर बार्ड्स का मतलब होता है आपके वो जो रथवाहक होते हैं, जो रथ भी हाँकते हैं और साथ ही साथ जो है वो आपके आ, आपकी प्रशंसा में जो है अलग आपकी वंदना करते हैं, स्तुति वंदना वगैरह करते रहते हैं, आपके बारे में अच्छी अच्छी पॉम्पस पोएम्स लिखते हैं, बड़ी बड़ी बातें करते हैं, इस तरीके के। तो इस तरीके के जो चैरिटियर बार्ड्स हुआ करते थे, जो आपके लिए अच्छी अच्छी बातें भी कर रहे हैं और आपका रथ भी हाँक रहे हैं, इन लोगों ने जो है मूल कहानी को लिखा था। अब ये लोगों ने मूल कहानी को कैसे लिख लिया, इनके दिमाग में बात कैसे आ गई, उसका जवाब यह है कि जनरली ये लोग क्षत्रियों को आपका वॉर में लेकर जाया करते थे, जो क्षत्रिय वॉरियर्स हुआ करते थे उनको मैदान में ले जाने की जो जिम्मेदारी हुआ करती थी वो इन लोगों की हुआ करती थी। हिंदी में कई बार हम लोग इनके लिए जो शब्द इस्तेमाल करते हैं वो है सारथी। तो ये जो चैरिटियर बार्ड्स या फिर जो सारथी हुआ करते थे, क्षत्रियों को बैटल में लेकर जाते थे और वहां पर फिर इनकी लड़ाई वगैरह जो हो रही है वो देखते थे। अब ऑब्वियसली बात है, अगर लड़ाई हो रही तो उनको ये भी पता होता था कि जो लड़ाई हो रही है इसके पीछे की वजह क्या है। अब वहां पर आपके जो आपका जो स्वामी हुआ करता था, आप जिसके जिसके रथ को आप हाँक कर लेकर जा रहे हो, उनके फिर आप प्रशंसा में उनकी विक्ट्रीज उनकी विक्ट्रीज वगैरह को, उनकी जीत वगैरह को सेलिब्रेट करने के लिए, उनके अचीवमेंट्स वगैरह को सेलिब्रेट करने के लिए उनके लिए आप अच्छी अच्छी पोएम्स वगैरह लिखा करते थे, बाकी सारी चीजें करते थे। तो स्कॉलर्स का मानना यह है कि होते होते इन्हीं चैरिटियर्स वगैरह में एक से ज्यादा चैरिटियर्स ने आपका ये प्रशंसाएं करते करते आपस में डिबेट डिस्कशन बातचीत करते करते एक दूसरे के स्वामी की जो है प्रशंसा करते करते इस तरीके की मूल कहानी जो है वो गढ़ ली। वो मूल कहानी इतनी कॉम्प्लेक्स नहीं थी, मगर इन्होंने एक बेसिक बेसिक जो है आपका खाका जो है वो तैयार कर लिया। साथ ही साथ अब यह माना जाता है कि शुरुआती वक्त में जब यह मूल कहानी बनकर तैयार हुई तो ये सिर्फ ओरली आपका जो है सर्कुलेट हुआ करती थी, इसको एक से दूसरे तक आप बोलकर जो है सर्कुलेट किया करते थे। उसके बाद में ये एक से दूसरे जनरेशन तक जो है आपका स्कॉलर्स हो गए, प्रीस्ट हो गए, बाकी जो आपके आम जनमानस के लोग हो गए, एक से दूसरी आपकी जो जनरेशन है उसमें वो लोग बोल बोल कर बोल बोल कर ओरली जो है एक से दूसरी जनरेशन तक ही आपकी सारी की सारी बातचीत को ट्रांसमिट किया करते थे। अब fifth century before common era era आते आते हमको ये नहीं पता इसके पहले कितने वक्त से जो है कहानी आपका सर्कुलेशन में थी, मगर fifth century before common era आते आते एक से दूसरी जनरेशन, दूसरी से तीसरी जनरेशन आते आते ये कहानी एक सर्टेन रूप पकड़ चुकी थी। इस कहानी जो एक सर्टेन तरीके का आप कह सकते हैं, एक सर्टेन तरीके का आप कह सकते हैं कि इसने एक आपका फ्लेवर ले लिया था, एक सर्टेन तरीके का क्रिस्टलाइजेशन इसमें आ गया था। फिर फिर आपका fifth century before common era आता है, इसमें जो ब्राह्मण थे उन्होंने कहानी को लिखना शुरू कर दिया, यानी कि अब अभी तक जो कहानी ओरली आपका चल रही थी उसको जो है अब इन्होंने क्रमबद्ध करना शुरू कर दिया, उसको जो है अब इन्होंने पेपर पर उतारना शुरू कर दिया, इसको जो है रिटर्न रिकॉर्ड में लाना शुरू कर दिया। अब इसी वक्त में क्योंकि आपका जो कुरु हो गया और पांचाल हो गया, ये दोनों बड़ी बड़ी किंगडम्स बन रहे थे, तो अब ऐसा माना जाता है कि स्कॉलर्स ने कुरु किंगडम और पांचाल किंगडम को जो है कहानी का हिस्सा बना दिया और पूरी की पूरी कहानी को इस तरह से लिखा कि आपकी जो पूरी कहानी है कुरु और पांचाल किंगडम्स को थीम बनाकर उनके चारों तरफ रिवॉल्व करती है। कुछ पार्ट जो है उसको जब आप पढ़ोगे तो आपको यह समझ में आता है कि वो जो सोशल वैल्यूज पुरानी वाली थी उसकी जगह जो नए वाले सामाजिक आपके समीकरण या सोशल वैल्यूज आ रही थी उन नए सामाजिक समीकरणों को भी जो है शामिल किया गया है। पुराने आपके जो सोशल वैल्यूज हुआ करती थी उनको आपने हटा दिया। 200 बिफोर कॉमन एरा से लेकर 200 कॉमन, 200 कॉमन एरा का जो चार, आपका जो 400 सालों का फेज है वो एक इंपॉर्टेंट फेज माना जाता है। इसके बाद में 500 बिफोर कॉमन एरा के आसपास से जब आपने लिखना शुरू किया तो उसके 300 साल बाद में जब 200 बिफोर कॉमन एरा आया और वहां से लेकर 200 कॉमन एरा के जो आपके 400 साल जाते हैं, ये एक इंपॉर्टेंट फेज माना जाता है क्योंकि इस वक्त में भगवान विष्णु की जो वर्शिप है वो धीरे धीरे ग्राउंड गेन कर रही थी, भगवान विष्णु की जो स्तुति है, वंदना है, वो बढ़ने लगी थी और इसी वक्त में भगवान कृष्ण को जो है भगवान विष्णु के एक अवतार के तौर पर आइडेंटिफाई किया जा रहा था, इसलिए इनको भी जो है फिर इस पर्टिकुलर चीज का पार्ट बनाया गया, इस पर्टिकुलर टेक्स्ट का जो है पार्ट बनाया गया, ऐसा स्कॉलर्स का मानना है। Large didactic sections resembling the Manusmriti were added during the period between 200 common era to 400 common era. अब ये 200 कॉमन एरा से बिफोर कॉमन एरा से 200 कॉमन एरा के बीच में मनुस्मृति नाम का एक और आपका इंपॉर्टेंट टेक्स्ट लिखा गया था, तो इसी से मिलता जुलता या इसी के जो आपके नियम कायदों से रिलेटेड जो चीजें थी एक बड़े सेक्शन के रूप में जो है इसको शामिल किया गया महाभारत में। इसके चलते हुआ यह कि पूरी कहानी जो लगभग 10,000 श्लोकों के अंदर खत्म हो सकती थी वो 1 लाख से ज्यादा श्लोकों में चली गई और ये जो इनॉर्मस कंपोजिशन बनकर तैयार हुआ वक्त के साथ में फिर ऐसा बोला जाने लगा कि भाई ये चीज जो है एक आपके ऋषि ने लिखी थी जिनका नाम ऋषि व्यास था या ऋषि वेद व्यास के नाम से उनको जाना जाता है। तो ये जो थ्योरी है वो आपके स्कॉलर्स वगैरह ने दी है, ये जो थ्योरी है वो आपके स्कॉलर्स ने कंपोज करी है, जिसकी मदद से वो ये समझाने की कोशिश करते हैं कि महाभारत किसी एक व्यक्ति का काम नहीं है, ये कई पीढ़ियों तक, कई हजार सालों तक बनाई गई कहानी है, कई जनरेशन ने इसमें अपना कुछ ना कुछ ऐड किया है और कई लोगों की इमेजिनेशन का, का सम टोटल जो है वो निकल कर आया है। और क्योंकि ब्राह्मणों ने इसको लिखना शुरू कर दिया था तो उसके बाद में हमारे पास में एक मूल कहानी जो है वो निकल कर आ गई। अगर ये आज भी ओरली ट्रांसमिट हो रही होती तो भी इसमें कई सारी तरीके की चीजें जो है एडअप हो गई होती। तो अब ये पूरा आंसर जो है लिखने के बाद में आपको इसको इसमें कई सारे जो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स उनको हाईलाइट करना पड़ेगा, तो उनको आप किस तरह से हाईलाइट करोगे वो देखते हैं। तो इसमें जो है आप इस तरह से लिखें, ये वाला जो चैरिटियर बार्ड्स वाला जो पोर्शन है इसको आप अंडरलाइन कर दीजिए। इसके बाद में ये जो पॉइंट है ओरली सर्कुलेटेड, ये वाला पॉइंट आप अंडरलाइन कर दीजिए। इसके बाद में ये वाला पॉइंट पूरा अंडरलाइन करिए, फिफ्थ सेंचुरी बीसी से ब्राह्मणों ने जो है लिखना शुरू कर दिया था। ये वाला जो पॉइंट है इसमें कुरु और पांचाल जो है ग्रेजुअली बिकमिंग किंगडम्स, इसको हाईलाइट कर दीजिए। इसके बाद में आगे बढ़ते हैं, इसके बाद में आपका ये वाला जो पॉइंट आता है कि दो, दो सौ बिफोर कॉमन एरा से 200 कॉमन एरा जो है, ये एक और आपका इंपॉर्टेंट फेज आया। इसमें फिर आप जो है ये वाला सेक्शन, ये वाला पॉइंट पूरा आप अंडरलाइन कर सकते हैं, ये वाला जो पॉइंट है पूरा आप अंडरलाइन कर सकते हैं, और लास्ट में ये वाला जो फैक्ट है इसको आप जो है अंडरलाइन कर सकते हैं, और इसको जो है यहां से यहां तक जो है अंडरलाइन कर सकते हैं। इस तरह से इसमें कुछ बातें आप हाईलाइट कर दीजिए और एक अच्छा सवाल, अच्छा जवाब जो है वो बनकर अपना तैयार हो जाएगा। तो इस तरीके से इसका जो आंसर अपने को देना है। चलें अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 29। तो अपना जो क्वेश्चन नंबर 29 है इसमें अपने से पूछा गया है explain why patrilineal may have been particularly important among elite families. अब अपने को ये समझाना है कि पैट्रिलिनिटी जो है वो इलीट फैमिलीज में इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों थी। पहला सवाल तो ये कि पैट्रिलिनिटी होती क्या है। पैट्रिलिनिटी का मतलब होता है जब आप अपने वंश को अपने पिता की तरफ से जो है ट्रेस करते हैं तो उसको पैट्रिलिनिटी बोला जाता है। जैसे आप ये बोलें कि भाई मैं अपने पिताजी का बेटा हूँ, मेरे पिताजी जो है इनके बेटे थे, यानी कि ये मेरे दादाजी हैं, मेरे परदादाजी ये थे, ये और उनके जो दादा थे या पिता थे वो ये थे। इस तरीके से अगर आप अपने पिता की तरफ से अपने वंश को अगर देखना शुरू करते हैं, अगर आप अपने पिता की तरफ से अपने वंश को लगाना शुरू करते हैं, उसको ट्रेस करना शुरू करते हैं, उसको पैट्रिलिनिटी बोला जाता है। इसी का उल्टा होता है मैट्रिलिनिटी, कि आप अपनी माता की तरफ से अपने जो वंश को जो है देखना शुरू करें कि आप अपनी माता जी के बेटे हैं, आपकी माता जी की माँ जो थी यानी कि आपकी नानी ये हैं, उनकी माता जी ये थी यानी कि आपकी परनानी वो हो गई। इस तरीके से अगर आप माता की तरफ से अगर ट्रेस करना शुरू करते हैं वो आपकी मैट्रिलिनिटी कहलाती है। सवाल ये पूछा गया है कि जो पैट्रिलिनिटी है ये एलीट फैमिलीज में इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों हुआ करती थी। तो इसका भाई सिंपल सा जवाब यह है कि पैट्रिलिनिटी जो है वो एक ऐसा सिस्टम था जिसके तहत आप जो है पहले तो अपने इस, इस सवाल का जवाब अपने को इस तरह से देना है कि पैट्रिलिनिटी आप एक बार को एक्सप्लेन करो, क्योंकि यहाँ पे इन्होंने पैट्रिलिनिटी डायरेक्टली बोला तो वो आपसे मानकर चल रहे हैं कि आपको पैट्रिलिनिटी पता है। तो इसमें आप सबसे पहले ये करो कि पैट्रिलिनिटी डिफाइन कर दो कि पैट्रिलिनिटी एक सिस्टम था जिसके तहत डिसेंट जो है वो आप आपका आप जो अपना डिसेंट है वो अपने पिता की तरफ से ट्रेस करना शुरू करते हैं। वो चीज आपने लिख दी कि patrillineality is a system through which descent from father to son and grandson is traced. इसके बाद में the principle of patrilineality would have been essential to the elite for the following reasons. अब अपन ने ये बता दिया कि पैट्रिलिनिटी होती क्या है कि इसमें आप अपने पिता की तरफ से अपना वंश वगैरह जो है वो ट्रेस करते हैं। अब सवाल ये पूछा गया है कि ये बताओ कि जरूरी क्यों था, तो भैया इन इन कारणों के कारण ये जरूरी हुआ करता था और वो सारे सारे जो इंपॉर्टेंट कारण है वो आपने मेंशन कर देना है। पहला तो ये कि धर्मशास्त्रों के अनुसार ये बिलीव कि भाई आपका जो बेटा है सिर्फ वही आपकी डायनेस्टी को या फिर आपके वंश को आगे लेकर जाएगा, इस वजह से जो है पैट्रिलिनिटी इंपॉर्टेंट हो जाती है। आज तक जो है आप लोगों में से कईयों ने सुना होगा कि तुम तो हमारा वंश हो, तुमसे हमारा वंश आगे चलेगा। ये जो थॉट प्रोसेस है कि एक बेटा ही जो है वो आपका वंश आगे बढ़ा सकता है, बेटी जो है वो किसी और के घर ब्याही जाएगी, वो किसी और के वंश को आगे बढ़ाएगी, ये जो थॉट प्रोसेस है इसके चलते आपकी पैट्रिलिनिटी जो है वो इंपॉर्टेंट हो जाती थी, पितृसत्तात्मकता जो है वो इंपॉर्टेंट हो जाती थी।
That was the main, uh, that was the main reason that the family wished for sons and not for daughters. अब यहीं से एक बड़ी आप कह सकते हैं दुखदायक बात कह लें, हिंदुस्तान का जो समाज है उसका एक, एक बहुत बड़ा कह सकते हैं कि एक कमी आपको यहाँ से निकल कर आती है कि भाई एक चीज़ आपने मान ली कि आपका बेटा ही जो है वो आपका वंश आगे बढ़ा सकता है और उसी से जो है आपका वंश आगे चलेगा, और उसी के चलते ये चीज़ कि हमें बेटा हो जाए, ये थॉट प्रोसेस जो है लोगों के दिमाग में घर कर गया और वो हजारों सालों से जो है चला आ रहा है कि बेटा हो जाए तो ज़्यादा बेटर है और डॉटर अगर नहीं हो तो बेटर है, या फिर अगर, अगर बेटी होती भी है तो उस तरीके से जो है आप जश्न नहीं मनाते, उस तरह से जो है खुश नहीं होते, उस तरह से जो है आपके आ, उस तरह से जो है आप इस चीज़ को एंजॉय नहीं करते हैं जिस तरह से बेटा होने को करते हैं। थॉट प्रोसेस वही है कि बेटी की शादी कहीं और करनी है, बेटा होगा तो वो आपका वंश आगे लेकर चलेगा। अब ये चीज़ माइंडसेट में इतना अंदर तक बैठ गई है, ये इतने हजारों सालों से हो रहा है कि कहीं ना कहीं वो समाज ने इसको एकदम नॉर्मल मान लिया। अब हालांकि ये चीज़ें टूट रही हैं, अब इन चीज़ों के खिलाफ भी जो है लोग खड़े हो रहे हैं, काफ़ी बड़े लेवल पर सरकारों ने भी कैंपेन चलाया है कि बेटा बेटी एक समान और सारी की सारी चीज़ें। लाडली लक्ष्मी योजना जैसी योजनाएं चलाई जाती हैं कि अगर बच्चियां होती हैं तो बाकायदा उनके लिए सरकार जो है आपको फिर कुछ ना कुछ प्रोत्साहन राशि देती है और पचास तरीके की चीज़ें होती हैं। तो आज की तारीख में ये चीज़ बहुत कम हो गई है, मगर फिर भी ग्रामीण क्षेत्रों में आज भी ये माइंडसेट कहीं ना कहीं पाया जाता है कि बेटा हो तो ज़्यादा डिजायरेबल है, बेटी जो है वो ना अगर ना ही हो तो बेटर है। तो ये जो थॉट प्रोसेस है पूरा का पूरा, उसके पीछे का अगर आप जड़ में जाओगे तो वो पैट्रिलिनिटी का जो एक कंसेप्ट है कि बेटा वंश को आगे लेकर चलता है, वो एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर था जिसके चलते ये चीज़ हिंदुस्तान के समाज में कोढ़ की तरह हमारे दिमागों में आके बैठ गई। चलो, पहला पॉइंट तो ये हो गया कंटिन्यूटी ऑफ डायनेस्टी। इसके बाद में दूसरा जो रीजन है जिसके चलते पैट्रिलिनिटी इंपॉर्टेंट हो जाती थी या इंपॉर्टेंट थी, वो था इनहेरिटेंस। रॉयल फैमिलीज में यह माना जाता था कि आपका जो एक्विजिशन ऑफ थ्रोन है, आपका जो सिंहासन है, इसको पिता के बाद में बेटा ही जो है वो संभालेगा, वही जो है इसको इनहेरिट करेगा। तो आपका जो किंग होता था उसकी डेथ के बाद में यह माना जाता था कि आपका जो एल्डेस्ट सन है वही जो है आपका थ्रोन इनहेरिट करेगा। इसके लिए भी जो है पैट्रिलिनिटी इंपॉर्टेंट थी। एंड यही चीज आपको बाकी जगहों पर भी देखने को मिलती है कि नॉर्मल फैमिलीज में भी यही होता था कि अगर माँ पिता की डेथ होती थी तो उसके बाद में जो प्रॉपर्टी थी वो बच्चों बेटों के बीच में बराबर से बंटती थी और बड़े वाले को थोड़ा सा एडिशनल हिस्सा मिल जाया करता था। तो ऐसा नहीं था कि रॉयल फैमिलीज में ही नाटक चल रहा है, ये आपको हर जगह देखने के लिए मिलता था। रॉयल फैमिली की दिक्कत ये थी कि राजा के बाद में अगला राजा कौन आएगा, तो वो एक माइंडसेट था, एक वो एक एक्सेप्टेबल फैक्ट था कि राजा का बेटा ही जो है वो राजा बनेगा और इनहेरिटेंस वगैरह करेगा। तो उसकी डेथ के बाद में उसके अगर एक से ज्यादा बेटे हैं तो एल्डेस्ट सन जो है उसको आपका थ्रोन वगैरह इनहेरिट करने का राइट हुआ करता था। इसी तरीके से आपकी जो नॉर्मल फैमिली की बात की जाए तो पेरेंट्स की या पिता की मृत्यु होने के बाद में वो आपका जो प्रॉपर्टी वगैरह है वो बेटों के बीच में बराबरी से बांटी जाती थी। और इसमें एक लाइन और ऐड करिएगा कि एडिशनल थोड़ा सा आपके बड़े बेटे को थोड़ा सा एक्स्ट्रा पार्ट जो है मिलता था। अब ये सारी की सारी व्यवस्था जो है ये आपको 600 बिफोर कॉमन एरा के आसपास से, यानी कि कम से कम आज से आप मान मान लो कि 2600 साल पहले से जो है ये सारी की सारी चीजें आपका 2600 2700 के आसपास जो है साल पहले ये चीजें फॉलो होना शुरू हो गई थी। उसके पहले भी से पहले से भी अगर होती आ रही थी तो उसके बारे में नहीं कह सकते, मगर इतने अपने पास में प्रमाण है कि 600 बिफोर कॉमन एरा या फिर लगभग 2600 साल पहले से ये सारी की सारी चीजें हिंदुस्तान में फॉलो होने लगी थी। अब ऐसा भी नहीं है कि ये पत्थर की लकीर थी, एक्सेप्शंस हैं, जिस वो फिर एक वही बात आ जाती है, हर दौर में जिसमें दम रहा है उसने सारे के सारे नियम कायदों को जो है ताक पर रख दिया और अपने मन की करी है। तो यहां पर भी वही बात आई, जिसमें दम था, जिसमें क्षमता थी, उसने फिर अपने मन की करी है। तो ये ऐसा भी नहीं है कि अब ये पत्थर की लकीर है, इसके खिलाफ कोई गया है नहीं। एक्सेप्शंस आपको इसके देखने के लिए जरूर मिलते हैं। ये पूरे के पूरे सिस्टम में आपके कई सारे एक्सेप्शंस वगैरह भी आपको देखने को मिले हैं। एग्जाम्पल के लिए जैसे कि अगर किसी राजा के बेटा नहीं होता था तो फिर उस राजा का जो भाई है वो फिर जो है आपका थ्रोन वगैरह को असेंड करता था। इसी तरीके से अगर आपका अगर आपका भाई भी नहीं है तो फिर आपका जो सबसे नियरेस्ट रिलेटिव होता था, नेक्स्ट टू the किंग जिसको हम लोग कई बार बोल देते हैं, वो फिर जो है आपका थ्रोन के ऊपर इनहेरिटेंस वगैरह का राइट क्लेम करते थे। कई सारे केसेस में यहां तक आपको देखने को मिला है कि धर्मशास्त्र चिल्ला चिल्ला के रह गए कि भाई आपका क्षत्रिय जो है वो शासन करेगा और क्षत्रियों में भी जो है आपका पुरुष जो है वो शासन करेंगे, मगर औरतों ने भी जो है राज किया है। प्रभावती गुप्ता का एग्जाम्पल स्वर्णिम अक्षरों में लिखा जाना चाहिए कि इन्होंने बाकायदा सारे नियम कायदों को एक तरफ रख दिया, ना सिर्फ रूल किया, हर नियम कायदे को एक तरफ रखकर अपने मन से जो है शासन किया है। तो प्रभावती गुप्ता जैसी महिलाएं जो है उन्होंने बाकायदा थ्रोन असेंड किए, उन्होंने बाकायदा शासन चलाए, राजकाज किया। तो ऐसा भी नहीं था कि ये नियम कायदे अब मानने हैं तो फिर पत्थर की लकीर हो गई। इनके एक्सेप्शंस आपको देखने को जरूर मिलते हैं और जबरदस्त तरीके से मिलते हैं। लोगों ने फिर नहीं माने तो नहीं माने, बट ओवरऑल अगर एक्सेप्शंस होते हैं, दो चार एक्सेप्शंस आपको देखने को मिले हैं, मगर ओवरऑल ये चीज जो है फॉलो होती रही है। इसलिए लास्ट में हम लोग कंक्लूड कर सकते हैं इन सारे फैक्टर्स के चलते पैट्रिलिनिटी इंपॉर्टेंट हो जाती थी आपके रूलिंग एलिट्स के लिए। अब ये जो है अपने सवाल का जवाब बनकर तैयार होगा। इसमें अब अपने को क्या क्या चीजें अंडरलाइन करनी है, हाईलाइट करनी है, वो देख लेते हैं। पैट्रिलिनिटी जो है इसको आपने अंडरलाइन करना है और इसकी डेफिनेशन आपने डिफाइन करनी है। फिर इसके जो पॉइंट्स हैं कि भाई क्यों ये इंपॉर्टेंट हो जाती है, उसमें अपन को जैसे यहां पे कंटिन्यूटी ऑफ डायनेस्टी का आपने पहले से सब हेडिंग दे दी, ये कर दिया। इसमें धर्मशास्त्र वाला जो वर्ड है इसको आपने जो है अंडरलाइन करना है और son carried forward the dynasty इसको आपने अंडरलाइन करना है। इसके बाद में आगे बढ़ेंगे, आपका ये royal families acquisition of the throne was included in the inheritance, इस पर्टिकुलर चीज को जो है आपने अंडरलाइन करना है। ये वाला जो फैक्टर है इसको आप अंडरलाइन कर सकते हैं। ये वाला जो पॉइंट है कि पैट्रिलिनिटी सिंस 600 बीसी ये फॉलो हो रही थी, इसको आप अंडरलाइन कर सकते हैं। एंड लास्ट में एक्सेप्शन वर्ड को अंडरलाइन करके प्रभावती गुप्ता का एग्जांपल आपको हाईलाइट करके बताना है कि दिस इज द लेडी जिन्होंने बोला नियम कायदों को आप कह सकते हैं कि ताक पर रख दिया, उन्होंने बोला होंगे नियम कायदे, मेरे पास दम है, मेरे पास बल है, मैं तो राज करूंगी, और अल्टीमेटली उन्होंने करके बताया। इस तरीके से जो है आप इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं और एक अच्छा जवाब जो है बनकर अपना तैयार हो जाएगा। तो ये जो है अपना क्वेश्चन नंबर 29 का आंसर होता है। अब हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 30 की तरफ, चलें देखते हैं सर। तो नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 30, और इसमें हमसे बोला गया है या हमसे पूछा गया है कि डिस्कस करिए whether the kings in early states were invariably Kshatriyas. अब अपने को ये बताना है या इस बारे में डिस्कस करना है कि क्या शुरुआती वक्त में जो आपके अर्ली स्टेट्स वगैरह हिंदुस्तान में बने हैं उसमें जो राजा हुआ करते थे वो हमेशा क्षत्रिय ही होते थे या नहीं होते थे, इस पर्टिकुलर चीज को अपने को डिस्कस करना है। तो इसका जवाब अपन लोग इस तरह से लिखना शुरू करेंगे कि भैया शास्त्रों के अनुसार अगर चला जाए तो सिर्फ क्षत्रिय जो थे वही राजा हो सकते थे। उनका जो फंक्शन था या उनका जो काम था वो था कि आपने एक तो जंग लड़नी है, वॉरफेयर वगैरह करना है, अपने लोगों को प्रोटेक्ट करना है, अपनी ट्राइब को प्रोटेक्ट करना है और अपने लोगों के बीच में जस्टिस वगैरह जो है उसको एडमिनिस्टर करना है। मगर यहां से ये निष्कर्ष निकाल लेना, अब ये बात तो खैर शास्त्रों में कही गई है, मगर यहां से ये निष्कर्ष निकाल लेना कि क्योंकि शास्त्रों में कहा है तो ऐसा ही होता होगा, ये बात नहीं थी। अगर आप शुरुआती वक्त में देखेंगे तो किंग्स हमेशा जो हैं वो क्षत्रिय ही नहीं होते थे, या, या फिर हमेशा जरूरी नहीं है कि आपका जो राजा है वो क्षत्रिय ही आपको देखने को मिले। इसके बाद में फिर आप कुछ इसको फिर आप जवाब जो है इसको आगे इस तरह से बढ़ाएं, several important ruling lineages probably had different origins as mentioned below. तो कई सारी आपकी जो रूलिंग लीनिएजेस वगैरह आई हैं, जो आपके शासन वगैरह करने वाले लोग आए हैं, उनके बारे में अपने को पता है, अपने को क्लियर समझ में आता है कि वो क्षत्रिय नहीं थे, और उनमें से भी कुछ के एग्जाम्पल्स आप दे सकते हैं। सबसे पहले मौर्यों की बात करते हैं कि मौर्यों के बारे में बुद्धिस्ट जो है वो खास तौर पर कहते हैं कि वो क्षत्रिय थे, मगर ब्राह्मणिकल टेस्ट टेक्स्ट जो है उनको सो कॉल्ड लो ओरिजिन का मानते हैं। इसके बाद में मौर्यों को जो रिप्लेस करने वाली आपकी शुंग डायनेस्टी आई थी और उनके बाद में जो कण्व डायनेस्टी आई थी, वो दोनों के दोनों ब्राह्मण थे। अब कायदे से अगर देखा जाए तो शास्त्रों को लिखा ब्राह्मणों ने था और ब्राह्मणों ने अपने आप को रोक दिया था कि हम शासन नहीं करेंगे, हमारा काम जो है वेद वगैरह पढ़ाना है और सारी चीजें। मगर जिन्होंने नहीं माना नहीं माना। आपके पुष्यमित्र शुंग ने जो है शास्त्रों को नहीं पढ़ के शस्त्रों को पकड़ा था, तो उन्होंने बोला भैया ये आपका जो आखिरी मौर्य शासक है वो ठीक नहीं जा रहा, तो उन्होंने अल्टीमेटली उसको हटा के रूल किया उसकी जगह पे। वो ब्राह्मण थे मगर उसके बाद में भी वो राजा बने, तो शास्त्रों का क्लियर कट वायलेशन किया। उनकी डायनेस्टी को हटाकर जो कण्व डायनेस्टी आई वो लोग भी ब्राह्मण थे मगर उन्होंने भी रूल किया। तो यहां से आपको शुरुआती वक्त में ही जो है देखने को मिल गया है कि नियम कायदों को हर वक्त नहीं माना जाता था। पावर जो थी अल्टीमेटली, जिसमें दम होता था, जिसमें क्षमता होती थी, जिसमें रिसोर्सेज होता, होते थे, वो सारी चीजों को ताक पे रखकर रूल करता था और, और सबको जो है इसका रूल मानना पड़ता था। ये वही वाली बात है जैसे केजीएफ में आपका वो जो हीरो था, जब वो अल्टीमेटली अंदर गया और उसने जब वहां का जो मेन विलन है उसको मार दिया, तो उसके बाद में उसने वहां पे रूल किया in spite of the fact कि वो जो बाकी सारे जो आपके लोग थे वो सब उससे चिढ़ते थे, सारी चीजें थी, मगर उसमें दम था, उसमें पावर था, तो उसने अपना रूल स्टैब्लिश कर लिया। वही कहानी आप यहाँ पे कह सकते हैं, ये आपका केजीएफ का केजीएफ खेला जा रहा है यहाँ पे, जिस शास्त्रों में जो लिखा हो लिखा हो डजेंट मैटर, मगर जिसमें दम था, जिसमें बाहुबल था, जिसमें क्षमता थी, जिसमें लीडरशिप कैपेबिलिटीज थी, उसने बाकायदा आके पहले वाले को हटा दिया, चाहे वो क्षत्रिय था या ना था, और उसकी जगह आके बैठ गया, इररेस्पेक्टिव ऑफ the fact कि शास्त्रों में क्या लिखा है, उसकी कास्ट या उसकी लीनिएज क्या, उसने रूल किया और अच्छे अच्छे शासन चलाए। तो पहला तो ये हो गया। इसके बाद में वही बात जो मैंने कही थी कि शुंग और कण्व जो आए थे इनके बाद में वो आपके ब्राह्मण थे। फिर आपके शाखाओं की बात कर ली जाए, वो तो पूरी की पूरी आपकी जो ये चार वर्णों की व्यवस्था है उसका पार्टी नहीं हुआ करते थे, वो मध्य एशिया से कहीं से उठकर आए, मगर अल्टीमेटली जब सब जीत लिया तो सबको एक्सेप्ट करना पड़ा। सेंट्रल एशिया से आए थे, इररेस्पेक्टिव ऑफ the fact कि उनको मलेच्छ बोला जाता था, जिसका मतलब बारबेरियन होता है या फिर ब्राह्मणों के द्वारा जो सिस्टम बनाया गया उसके बाहर के लोग होते हैं, मगर उन्होंने रूल किया और अच्छा खासा रूल किया।
तो ये आपका एक्सेप्शन हो गया। शतावना डायनेस्टी की बात कर लेते हैं और उसमें भी गौतमी पुत्र श्री, श्री शातकर्णी की बात कर लेते हैं। वो खुद लिखते हैं अपने बारे में कि मैं बड़ा यूनिक ब्राह्मण हूं, क्योंकि मैं एक तो मैंने अपना क्षत्रियों की प्राइड को जो है उसका नाश किया है और मैं बाकायदा रा, राज करता हूं। यहां पर वो ये भी बोलते हैं कि मैं चार वर्णों की व्यवस्था को अपने राज्य में इंश्योर करवाता हूं कि अपहोल्ड करवाया जाए, चार वर्णों की आपस में शादी ना हो और वो सारी चीजें। मगर खुद जो वर्ण व्यवस्था के ऊपर जो उसके फंडामेंटल बात थी कि क्षत्रिय राज करेगा, उसको उन्होंने खुद नहीं माना। तो यहां पर आप इसकी, इसको इनकी हिपोक्रेसी भी कह सकते हैं, या फिर वो कह सकते हैं कि जितना हमारे को सूट करेगा हम उतनी ही बात मानेंगे और जितना हमको सूट नहीं करेगा हम नहीं मानेंगे। तो यहां पर गौतमी पुत्र श्री शातकर्णी का जो एग्जाम्पल है शतावना डायनेस्टी का, सबसे क्लियर कट एग्जाम्पल है ये बताने के लिए कि हर बार आदमी क्षत्रिय हो जरूरी नहीं है, जरूरी यह है कि उसमें दम होना चाहिए। तो क्लियर कट उन्होंने बोला है कि मैं यूनिक ब्राह्मण हूं, क्षत्रियों की प्राइड मैंने डिस्ट्रॉय करी है, राज करता हूं, चार वर्णों की व्यवस्था अपने देश में, अपना जो राज्य है उसमें मैंने इंश्योर करवा रखी है। मजे की बात यह है, मगर चार वर्णों की व्यवस्था का जो बेसिक पॉइंट है मैं खुद नहीं मानूंगा कि मैं क्षत्रिय नहीं हूं, उसके बाद भी मैं रूल करूंगा। इसके भी आगे बढ़ गए कि इन्होंने क्या बोला कि मैं चार वर्णों की व्यवस्था को अपने राज्य में फॉलो करवाता हूं, मैं मान इंश्योर करवाता हूं कि चारों वर्णों में आपस में शादी ना हो। भाई ने जाके खुद शाखा वंश की राजकुमारी से शादी कर ली, जिसको चार वर्णों की व्यवस्था का पार्टी नहीं माना जाता था, जिनको ये लोग मलेच्छ बोलते थे। तो यहां से इसको आप इस तरह से कह लें कि गौतमी पुत्र श्री शातकर्णी साहब हिपोक्रेट आदमी थे, या फिर इसको इस तरह से बोल लें कि सौ बात की एक बात, मुझमें दम है, मेरे पे नियम कायदे लागू नहीं होते, मैं सब पर लागू करवाऊंगा जरूर, बट मेरे ऊपर कोई नियम कायदा लागू नहीं होगा। तो यहां से ये बात जो है समझ में आती है। तो इससे फिर अपने को क्लियर समझ में आता है कि पॉलिटिकल पावर, राज करने का जो अधिकार है, हर उस आदमी के लिए खुला हुआ था जिसमें दम था। सीधी सीधी सी बात है, जिसमें दम था वो रूल कर सकता था, जिसके पास सपोर्ट था लोगों का, रिसोर्सेज थे, फौज थी लड़ने के लिए, वो वो रूल और लीडरशिप क्वालिटीज थी, वो रूल कर सकता था। हर बार आपको क्षत्रिय होना जरूरी नहीं है। सबसे क्लियर कट एग्जाम्पल जो है वो श्री शातकर्णी साहब का है, जो आपका आ, कह सकते हैं शास्त्रों के साथ में जो है नियम कायदे नियम कायदे खेल रहे हैं। यहाँ पे नियम कायदे सब पे लागू करवा रहे हैं, बेसिक नियम कायदे खुद नहीं मान रहे हैं। तो ये सारी चीजें जो है यहाँ से ये बात बहुत क्लियर हो जाती है। कंक्लूजन आप इस तरह से लिखें कि जरूरी नहीं था कि हर बार आप में आपको क्षत्रिय होना जरूरी है, जरूरी ये था कि आप में राज करने की क्षमता होनी चाहिए। That was the most important thing. तो इस तरीके से ये जो आपका सवाल का जवाब है वो बनकर खत्म होता है और इसी के साथ में अपना जो सेक्शन सी है वो खत्म हो जाता है। तो सेक्शन ए अपन ने कर लिया, इसमें इक्कीस नंबर, सेक्शन उसके बाद में ई अपन ने कर लिया उसके पांच नंबर, और सेक्शन सी अब जो है इसमें चौबीस में से जितने नंबर आप बटोर सको आराम से लिखो, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, जितने नंबर आप यहां से निकाल सको उतने नंबर अपन जो है यहां से मैक्स टू मैक्स फैच करने की कोशिश करेंगे। इसके बाद में अब मैं जो हूं सेक्शन डी पर जाऊंगा, आप चाहो तो सेक्शन डी पर जा सकते हैं। इसके बाद जो है मैं सेक्शन डी पर जाऊंगा, आप चाहो तो सेक्शन डी पर जा सकते हो, चाहो तो सेक्शन बी पर जा सकते हो। मगर इतना लिखते लिखते जैसे मैं अपने आप को जानता हूं मैं थोड़ा सा बोर हो जाऊंगा, तो मैं सेक्शन डी पर जाके पहले पढ़ के छोटे छोटे जवाब दूंगा, फिर सेक्शन बी पर आऊंगा। आप किसी को लग रहा है कि नहीं यार लिखते लिखते मोमेंटम बन गया, अपन सेक्शन बी पर चलते हैं, उसके बाद सेक्शन डी करेंगे, तो भी कोई इश्यूज नहीं है। मगर यहां तक इस पैटर्न को अपने को फॉलो करना है। इसके बाद मैं सेक्शन डी कर रहा हूं, आप आजाद हैं, आप सेक्शन बी करना चाहते हैं सेक्शन बी करके सेक्शन डी पर आ जाए, इसी को फॉलो करना चाहते हैं तो सेक्शन डी के बाद में सेक्शन बी करें। चलें तो अब आगे बढ़ते हैं, अब देखते हैं सेक्शन नंबर डी, जिसमें अपने को सोर्स बेस्ड क्वेश्चंस देखने हैं, पैराग्राफ पढ़ने हैं और सवालों का जवाब देना है। चलें देखते हैं सर। तो अब हम लोग आते हैं सेक्शन डी के ऊपर। सेक्शन डी में अपने को सोर्स बेस्ड क्वेश्चंस वगैरह दिए गए, पैराग्राफ एक पूरा पढ़ना पड़ेगा और उसके बाद फिर उसके ऊपर जो सवाल है उनका जवाब अपने को देना है। तो पहला जो पैराग्राफ है क्वेश्चन नंबर 31 में देख लेते हैं। Read the following sources carefully and answer the questions that follow. अब ये जो आपको सोर्स दिया गया है इसको आप इत्मीनान से अच्छे से ढंग से पढ़ लीजिए और उसके बाद जो सवाल है उसका जवाब अपने को देना है। तो पहला इसमें एट फॉर्म्स ऑफ मैरिज के नाम से हेडिंग बनाई हुई है, यानी कि जो तरीके जो थे शादियों के उसके ऊपर जो पैराग्राफ वगैरह है वो आपका जो टेक्स्ट बुक है, टेक्स्ट बुक से उठाकर यहाँ पर डाला गया और उसके ऊपर सवाल वगैरह बनाए गए। तो एट फॉर्म्स ऑफ मैरिज जो है आपके पैराग्राफ की हेडिंग है। आगे लिखते हैं, Here are the first, fourth, fifth and sixth forms of marriage from Manusmriti. Manusmriti में आपको आठ तरीके की शादियों का जिक्र देखने के लिए मिलता है। उसमें से पहली वाली, चौथी वाली, पांचवी और छठवीं जो शादी के तरीके हैं वो यहाँ पर हम लोगों ने प्रोड्यूस किए हैं। पहला तरीका, the gift of a daughter after dressing her in costly clothes and honouring her with presents of jewel to a man learned in the Veda whom the father himself invites. तो पहला जो तरीका है उसमें आपने क्या किया है, आपने जो अपनी बेटी है उसको अच्छे से पहले तो सजाया धजाया, उसको जो दुल्हन वगैरह बनाया है, उसके बाद में अपनी बेटी को आपने गिफ्ट कर दिया है। किस व्यक्ति को? एक ऐसे व्यक्ति को गिफ्ट कर दिया है जो वेदों का ज्ञाता है और जिसको पिता खुद इनवाइट कर कर लाए थे, जिनको पिता ने खुद बुलाया था कि आप मेरी बेटी से शादी कर लीजिए, ऐसे व्यक्ति के साथ में आपकी शादी जो की गई है, ये पहला तरीका जो है शादी का माना गया। दूसरा, the gift of a daughter by the father after he has addressed the couple with the text may both of you perform your duties together and has shown honour to the bridegroom. दूसरा जो तरीका है शादी का उसमें यह है कि पिता ने अपनी पुत्री जो है एक व्यक्ति को गिफ्ट करी है, मगर गिफ्ट करने के पहले आपने अपनी बेटी का ध्यान, का, को गिफ्ट करने के पहले या उसका कन्यादान करने के पहले आपने बाकायदा ये बात जो है उन दोनों से कही है कि अब आप दोनों अपना कर्तव्य या फिर अपना धर्म साथ साथ निभाइए। May both of you perform your duties together. अब आप दोनों जो हैं अपना कर्तव्य या फिर अपना जो धर्म है या फिर अपना जो भी आपके ड्यूटीज वगैरह है साथ में परफॉर्म करिए। ये बोलने के बाद अगर आपने कन्यादान किया है और इस सारी प्रक्रिया के वक्त में जो आपका दूल्हा है या फिर जो आपका जिससे शादी आप कर रहे हो ब्राइड ग्रूम, उसके प्रति आपने सम्मान प्रकट किया है, तो ये भी जो है एक तरीका है, ये भी जो एक मेथड है जिसके तहत शादी की जाती थी। तो ये चौथा तरीका था। फिफ्थ जो मेथड था उसमें when the bridegroom receives a maiden after having given as much wealth as he can afford to the kinsman and to the bride herself according to his own will. अब अगर कोई व्यक्ति किसी कुटुंब को या फिर किसी किन्समैन को या किसी कबीले को जितना हो सकता है अपनी तरफ से अपनी मर्जी पे अगर वो पैसा वगैरह या जो भी धन संपत्ति दे रहा है और उसके बाद उसको वो महिला जिससे वो शादी करना चाहता है वो मिल रही है, तो ये भी एक मेथड था शादी का। हालांकि यहाँ पे दो बातें हैं, या तो आप ये पैसा उसके कुटुंब को दोगे या फिर वो सारा का सारा पैसा उस लड़की को या उस महिला को दोगे जिससे आप शादी करना चाहते हो, और तीसरा ये आप अपनी मर्जी से दोगे, तब जो है इस तरीके से शादी की जा सकती है। और जो सिक्स्थ मेथड था, the voluntary union of a maiden and her lover which springs from desire. तो अगर दो लोग मिले, दोनों एक दूसरे को पसंद करते हैं और दोनों फिर साथ में रहना शुरू कर देते हैं, वॉलंटरीली जो है वो एक दूसरे के साथ हो जाते हैं, तो फिर ये भी जो है एक तरीका था जिससे शादी हो जाती थी। आ, और ये जो तरीका है इसमें आपका जो चीज मैटर करती थी वो डिजायर था, किसी और की इच्छा अनिच्छा का, का लेना देना इससे नहीं था। जो दो लोग एक दूसरे को अगर पसंद करते हैं, साथ में आते हैं, साथ में रहना शुरू कर देते हैं, वॉलंटरी यूनियन अगर उनका होता है, तो ये भी एक मैरिज का तरीका था। ये छठवां तरीका जो है वो माना गया। तो इस तरीके से आठ शादियां, उसमें से अपने को चार तरीके की शादियों के बारे में बताया गया है। पहला मेथड, चौथा मेथड, उसके बाद में आपका पांचवा मेथड मेथड और छठवां मेथड। अब ये पूरा पैराग्राफ अपना बनकर तैयार हो गया। इसके ऊपर जो हम अपने से सवाल पूछे गए, पहला, in the first form of marriage to whom was daughter married, यानी कि जो पहला जो तरीका था आपका शादी वगैरह का, इसमें किसके साथ में आपकी जो बेटी है उसकी शादी की गई थी। तो इसका जो जवाब है भैया, जो पहला मैरिज का तरीका था उसमें जिस आदमी के साथ शादी की गई थी, एक तो वो वेदों का ज्ञाता होना चाहिए और दूसरा ये वो व्यक्ति था जिसको फादर खुद लेकर आया था। तो इसका जो जवाब है आप ऐसे बनाओगे, in the first form of marriage the daughter was married to a man who, उसके बाद यहां से लिख दीजिए was learned in the Vedas and the father and to whom the father had invited himself, यानी कि पिता ने जिस व्यक्ति को खुद इनवाइट किया था कि आके मेरी बेटी से शादी करो और उसके बाद कन्यादान किया था, एंड बस उसमें एक कंडीशन या क्वालिफिकेशन ये था कि उसको वेदों का ज्ञान होना चाहिए। इस तरीके के व्यक्ति के साथ में अगर शादी की गई है तो पहली तरीके की कैटेगरी में आएगा, या पहले तरीके की कैटेगरी जो है शादी की उसमें किन बातों का ध्यान रखा गया है, ऐसे आदमी से ब्याहा गया है जो वेदों का ज्ञाता है और उसको पिता जो है खुद बुलाकर लाया था, खुद इन्वाइट कर कर लाया था कि आके मेरी बेटी से शादी कर लो, पहला। दूसरा, from eight forms of marriages how many were considered good. अब ये जो आठ तरीके शादी के बताए गए हैं मनुस्मृति वगैरह में, धर्म सूत्रों में, धर्मशास्त्रों में, इनमें से कितने तरीकों को सही माना गया है या कितने तरीकों को जो है अच्छा माना गया है। तो भाई तरी, चार तरीके जो थे उनको आपने अच्छा माना था और चार तरीके जो थे उनको अच्छा नहीं माना था। अब ये जो छठवां मेथड है जिसमें दो लोग एक दूसरे को पसंद करने लगे और साथ में आके रहने लगे, ये जो मेथड है इसको कंडेम किया गया, इसको अच्छा नहीं माना गया। मगर जो पहले दो तरीके अपन ने देखे, पहला और पांचवा, उसमें जब पिता जो है अपनी बेटी का कन्यादान खुद कर रहा है तो फिर वो जो मेथड्स वगैरह हैं वो अच्छे माने गए। पहला और चौथा जो मेथड है जिसमें आपका पिता अपनी बेटी का कन्यादान खुद कर रहा है उसको अच्छा माना गया था। ये जो पांचवा तरीका है कि आपको पैसे देकर जो है अपनी मन की जो जो ब्राइड है वो लेना पड़ रही है, या आपकी जो उसकी या तो लड़की को पैसा देना पड़ रहा है या फिर उसकी ट्राइब को या फिर उसकी उसकी जो कुटुंब है उसको देना पड़ रहा है, या फिर इसमें जिसमें आप दोनों साथ में आके खुद अपनी इच्छा से साथ रहने लगे, ये मेथड पसंद नहीं किए जाते थे। ब्राह्मणों ने ये बोला था कि ऐसा भी होता है मगर ये ना करो तो बेटर रहेगा, ये मेथड अच्छे नहीं है, these are bad methods, ये तरीके शादी करने के ठीक नहीं है। जो पहले चार तरीके बताए गए जिसमें से पहला और चौथा हमने देखा जिसमें पिता कन्यादान कर रहा है, वो मेथड अच्छे माने गए थे। तो ये सवाल दोनों तरह से पूछा जा सकता है कि ये आठ तरीके की शादियों में से कितनी शादियां अच्छी मानी जाती थी, कितनी शादियां बुरी मानी जाती थी। दोनों का जवाब है चार तरीके की शादियां जो है वो अच्छी मानी जाती थी और चार तरीके की शादियां जो है वो बुरी मानी जाती थी। इसको याद रखिएगा। अगला आता है Manusmriti is considered most important text of which compilations. अब मनुस्मृति जो है इसको सबसे इंपॉर्टेंट टेक्स्ट इनमें किस तरीके की कंपाइलेशन का माना जाता है, तो इसका जवाब है धर्म सूत्र और धर्मशास्त्र जो हुआ करते थे उनमें से सबसे इंपॉर्टेंट धर्म सूत्र या सबसे इंपॉर्टेंट धर्मशास्त्र का कंपाइलेशन मनुस्मृति को माना जाता है। इसका जो जवाब है वो क्या बनता है, धर्म सूत्र एंड धर्मशास्त्र।
कि मनुस्मृति को इस सबसे इंपॉर्टेंट कंपाइलेशन माना जाता है, जितने धर्मसूत्र और धर्मशास्त्र लिखे गए। तो बेसिकली मनुस्मृति एक अपने आप में धर्मसूत्र है या फिर एक धर्मशास्त्र है। जितने धर्मसूत्र और धर्मशास्त्र लिखे गए उसमें सबसे इंपॉर्टेंट धर्मसूत्र या धर्मशास्त्र मनुस्मृति को माना जाता है। अब अगर वो पूछेंगे क्यों माना जाता है, जवाब यह है कि मनुस्मृति एक लीगल टेक्स्ट है, वो समाज के ऊपर कानूनों के रूप में लागू की गई है। बाकी चीजें यह है कि मानना है मानो, नहीं मानना है मत मानो, वेद पढ़ना है पढ़ो, नहीं पढ़ना है मत पढ़ो, गीता पढ़नी है पढ़ो, नहीं पढ़ना है मत पढ़ो, महाभारत रामायण देखनी है पढ़नी है समझनी है, उसकी स्टोरी जाननी है, करना है करो, नहीं करना है मत करो। मगर मनुस्मृति को करना पड़ेगा, या मनुस्मृति चाहो या ना चाहो वो आपकी जिंदगी में इंटरफेयर करेगी, क्योंकि वो कानून पूरे के पूरे समाज पे लागू किए गए थे, वो टेक्स्ट जो है पूरे के पूरे समाज पे लागू किया गया था। वर्ण व्यवस्था, जाति व्यवस्था, उसके अनुसार जो आपका आ, जो सोशल सेग्रीगेशन हुए वो जो बाद में जाके क्रिस्टलाइज हो गया, वो पूरा कास्ट सिस्टम जो खड़ा हो गया, अनटचेबिलिटी की प्रैक्टिस उससे निकल कर आ गई। तो समाज में जो बहुत सी चीजें हैं, अच्छी भी हो सकती हैं, कुछ बहुत ज्यादा कुछ बुरी चीजें भी हैं, उसके पीछे की जो एक वजह है धर्मसूत्र और धर्मशास्त्रों में जो पर्टिकुलर टेक्स्ट है मनुस्मृति, इसके कुछ लीगल आपके जो बाइंडिंग लॉज वगैरह समाज के ऊपर लागू किए गए थे उसको माना जाता है। इसलिए ये सबसे इंपॉर्टेंट धर्मसूत्र या धर्मशास्त्र माना गया है। और सवाल का जवाब कि Manusmriti is considered which most important text of which compilation, तो जवाब हो जाएगा धर्मसूत्र एंड धर्मशास्त्र। चले अगला देखते हैं question number thirty two. Question number thirty two, read the following source carefully and answer the questions that follow. अब अपने को फिर से एक सोर्स पढ़ना है, एक पैराग्राफ पढ़ना है और उसके ऊपर फिर सवालों के जवाब देना है। अ मदर्स एडवाइस, एक माँ की जो सलाह है वो एक पर्टिकुलर पैराग्राफ की हेडिंग है। The Mahabharata describes how when war between the Kauravas and the Pandavas become most inevitable, Gandhari made one last appeal to his eldest son Duryodhan. तो इसका जो कंटेक्स्ट है वो यह है कि महाभारत में लिखा है कि जब आपका ये तय हो गया, निश्चित हो गया, निश्चित हो गया कि अब पांडवों और कौरवों के बीच में आपका जो जंग है या जो आपका युद्ध है उसको टाला नहीं जा सकता, तब गांधारी ने अपने सबसे ज्येष्ठ पुत्र दुर्योधन से एक आखिरी अपील करी। अब वो अपील क्या है वो देखते हैं। By making peace you honour your father and me as well as your well wishers. अगर तुम शांति की संधि कर लेते हो, शांति का समझौता कर लेते हो, तो ये कर कर तुम अपने पिता का भी सम्मान करोगे और मेरा भी सम्मान करोगे, साथ ही साथ जो तुम्हारा तुम्हारे जो शुभचिंतक हैं, वेल विशर्स हैं, तुम उनका भी सम्मान करोगे। It is the wise man in control of his senses who guards his kingdom. वो व्यक्ति जिसका उसकी इंद्रियों पे कंट्रोल है, वो समझदार व्यक्ति जो है अपनी आ, जो किंगडम है उसको गार्ड करता है, उसकी रक्षा करता है। Greed and anger drag a man away from his profits. By defeating these two enemies a king conquers the earth. अगर आपकी जो ग्रीड हो गया और आपकी जो एंगर हो गया, एंगर हो गया, जो लालच हो गया किसी भी चीज के लिए, लोभ हो गया और गुस्सा हो गया, ये दोनों जो है किसी भी व्यक्ति को उसके लाभ से, उसके प्रॉफिट जो होते हैं जिंदगी में और उसके बाकी जो भी चीजें वो कर रहा है उनसे वो दूर की तरफ लेकर जाता है। अगर आप अपने अंदर की ग्रीड को, अपने अंदर के लोभ को और अपने अंदर के गुस्से को अगर हरा देते हो, डिफीट कर देते हो, इन दोनों शत्रुओं को अगर मिटा देते हो, a king conquers the earth, तो फिर आप जो है समस्त सृष्टि जो है जीत सकते हो। You will happily enjoy the earth my son along with the wise and the heroic Pandavas. अगर तुम इन दो बातों को या अपने अंदर का ग्रीड और एंगर जो है पांडवों के प्रति इनको हटा दो, एक आपका जो शासन के प्रति आपका मन में ग्रीड है और एक आपके मन में जो पांडवों के लिए गुस्सा है, इनको हटा दो तो तुम इस धरती को जो है, इस भूमि को, इस धरा को पांडवों के साथ मिलकर सुकून से और सुख से भोग सकते हो। There is no good in a war, no law, dharma and profit earth, let alone happiness, nor is there necessarily victory in the end. Don't and don't set your mind on war. जो आपका वॉर होता है इसमें किसी का भला नहीं होता, युद्ध जो है इसमें किसी का भला नहीं होता, ना कोई कानून, ना यानी कि कोई धर्म, ना कोई अर्थ यानी कि प्रॉफिट जो है आपको इससे मिल जाएगा। खुशी तो मिलना दूर की बात है, ये जरूरी भी नहीं है कि तुम जीत ही जाओ, अल्टीमेटली आखिरी में आपको विक्ट्री भी मिल जाए, अंत में कुछ भी नतीजा निकल कर आए, युद्ध में कोई विजेता नहीं होता। ये बात जो है गांधारी ने आपके अपना जो सबसे बड़ा लड़का था, उनका सबसे बड़ा बेटा जो था आपका दुर्योधन, उसको समझाई है। Duryodhan did not listen to his advice and fought and lost the war. Last line है कि दुर्योधन ने उसकी किसी बात को नहीं माना, लड़ाई लड़ी और आखिर में वॉर जो है वो हार गया। तो ये जो है आपका पैराग्राफ बनकर तैयार होता है। अब अपना सवाल, अपने जो सवाल है इस पैराग्राफ के ऊपर पूछे गए हैं कि पहला क्वेश्चन है greed and anger drags away a man from what. आपका जो ग्रीड होता है, जो लोभ होता है और जो आपका एंगर होता है, वो एक व्यक्ति को किससे दूर की तरफ लेकर जाता है? तो इसका जवाब है कि वो अपने सेंसेस से दूर लेकर जाता है और सेंसेस वगैरह के इस्तेमाल से जो अपनी जिंदगी आप अच्छे से जी सकते हो और उससे जो फिर आपको फायदा या प्रॉफिट हो सकता है उससे दूर लेकर जाता है। तो greed and anger drags a man away from the profits, from from the profits. कौन सी सेंसेस वगैरह जो हैं उस, uh, उसके जो उन, उनके अनुसार अगर चलने के जो प्रॉफिट्स होते हैं उससे, या सेंसेस के जो प्रॉफिट्स होते हैं आपका जो अपने बुद्धि विवेक से काम करने के जो फायदे होते हैं उससे आपको दूर लेकर जाता है। तो Greeks and greed and anger drags away man from the sense, from the profits of the senses. दूसरा, what is the consequence of the war, आखिरी लाइन छाप दीजिए कि लास्ट में there is no victory in the end. यहां से लिखिए there is no good in war, no law, dharma and profit earth, let alone the happiness, nor is there necessary necessarily victory in the war, don't set your mind on the war. इतना जो है आप उतार दीजिए कि इसमें ना तो कोई धर्म है, ना कोई अर्थ है, ना कोई विक्ट्री है, ना कोई प्रॉफिट है, कुछ नहीं है। तो ये जो है वॉर के कंसीक्वेंस निकल कर आते हैं। Why a wise man keep his senses in his control. Wise man जो अपने सेंसेस को क्यों कंट्रोल में रखता है? क्योंकि अगर वो अपने सेंसेस को कंट्रोल में रखे तो इसके तहत दो चीजें होती हैं। एक तो वो जो भी अपना काम वगैरह कर रहा है वो ठीक तरह से हो सकते हैं और उसको हर चीज में सफलता मिल सकती है। राजा के रिस्पेक्ट में वो अपने किंगडम को अच्छे से गार्ड कर सकता है और वो पूरी धरा को जीत सकता है अगर वो अपने सेंसेस को कंट्रोल में रखता है। तो ये जो है इसका आंसर यहां से बनकर तैयार होता है। चलें अगला पैराग्राफ देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी थर्ड, इसके पैराग्राफ को स्टडी करते हैं, उसके ऊपर सवालों का जवाब देते हैं।
Question number 33, read the following source carefully and answer the questions that follow. अब ये वाला जो सोर्स है इसको आपने वो केयरफुली पढ़ना है और इसके फिर सवाल जो बनते हैं उनका जवाब देना है। The case of the merchants जो है वो आपका इस टेक्स्ट की हेडिंग है। Sanskrit text and inscriptions use the term vanik to designate merchants. जो आपके संस्कृत के टेक्स्ट और इंस्क्रिप्शंस आप पढ़ते हो तो उसमें जो व्यापारी या मर्चेंट्स होते हैं उसके लिए जो शब्द का इस्तेमाल किया गया वो है वानिक। While trade was defined as an occupation for Vaishyas in the Shastras, a more complex situation is evident in plays such as the Mrichchhakatika written by Shudraka, 4th century Common Era. तो हालांकि अगर आप शास्त्रों के अनुसार चलोगे तो उसमें अपने को पता चलता है कि जो आपका ट्रेड वगैरह करने की जिम्मेदारी है वो वैश्य कम्युनिटी के ऊपर थी, मगर जब आप प्रैक्टिकल लाइफ में देखोगे तो समझ में आता है कि बड़ी कॉम्प्लेक्स सिचुएशंस थी। और ये जो कॉम्प्लेक्स सिचुएशन है ये एक आपका टेक्स्ट या फिर एक आपका प्ले लिखा गया था, नाटक लिखा गया था जिसका नाम था मृच्छकटिका। इसको लिखा था शूद्राका नाम के एक व्यक्ति ने फोर्थ सेंचुरी कॉमन एरा में। उनके इस टेक्स्ट में या इस प्ले में आपको समझ में आता है कि चार वर्णों की वर्ण व्यवस्था में जो ये बोला गया है कि ट्रेड वगैरह सिर्फ आपका शूद्रों की ट्रेड वगैरह जो करने की जिम्मेदारी है वो सिर्फ आपके वैश्य कम्युनिटी की जिम्मेदारी है। ये इतना आसानी से जो है ग्राउंड पे आपका ग्राउंड पे जो है एप्लीकेबल नहीं था, वहां पे बड़ी कॉम्प्लेक्स सिचुएशन निकल कर आ रही थी। क्या था? Here the hero Charudatta was described as both a Brahman and a and a Shartvaha और मर्चेंट। अब यहां पर जो हीरो है चारुदत्त नाम है उसका, ये एक तो ब्राह्मण भी है और साथ ही साथ वो शार्थवारा सार्थ सार्थवाहा भी है, जो जिसका मतलब बनता है मर्चेंट, यानी कि वो एक ब्राह्मण भी है साथ ही साथ वो एक व्यापारी भी है। अब मजे की बात यह है कि शास्त्रों में बोला गया है कि जो आदमी व्यापार करेगा वो ब्राह्मण नहीं हो सकता, जो ब्राह्मण है वो व्यापार नहीं कर सकता। यहां पर कहानी कुछ और निकल कर आ रही है, एक आदमी जो है उसके प्ले में वो व्यापारी भी है और ब्राह्मण भी है, या फिर ब्राह्मण भी है और व्यापारी भी है। चलें आगे। And a 5th century inscription describes two brother who made a donation for the construction of a temple as Kshatriya Vaniks. अब इसके बाद में ये तो खैर आपका मृच्छकटिका की बात हो गई कि जिसमें चारुदत्त करके हीरो जो है सार्थवाहा भी है, यानी कि एक व्यापारी भी है और ब्राह्मण भी है, तो एक कॉम्प्लेक्स सिचुएशन आ गई। इसी तरह पांचवी शताब्दी में एक इंस्क्रिप्शन का एक इंस्क्रिप्शन आपको मिलता है जिसमें एक मंदिर के कंस्ट्रक्शन के को लेकर डोनेशन वगैरह की बात की गई है। अब ये डोनेशन वगैरह जो है इसमें दो भाइयों का जिक्र आता है जिन्होंने इस मंदिर को बनाने में डोनेट किया है। इनके बारे में लिखा गया है कि ये क्षत्रिय भी हैं और ये वानिक भी हैं। वानिक का मतलब क्या होता है? व्यापारी हैं, और क्षत्रिय भी हैं मतलब ये वेरियर्स भी हैं। तो यहां पे फिर आपको एक कॉम्प्लेक्स सिचुएशन समझ में आई कि एक ही वक्त में दो काम करने वाले या दो अलग अलग जो वर्णों के काम करने वाले लोग आपको देखने को मिल रहे हैं, मगर शास्त्रों में इस तरीके की बात की नहीं गई है। तो यहां से फिर वो बात क्लियर होकर आती है कि आपको जो बात बताई गई है शास्त्रों में वो प्रैक्टिकली जस की तस ग्राउंड पे जैसी की तैसी लागू नहीं होती थी। ग्राउंड पर फिर उसकी अपनी अलग कॉम्प्लेक्सिटीज वगैरह जो है वो निकल कर आ रही थी और उन कॉम्प्लेक्सिटीज वगैरह का यहाँ पर एक अच्छा चित्रण जो है किया गया। अब इसके ऊपर जो सवाल है वो देखते हैं। पहला, merchants were designated by which term? Merchants जो थे इनको किस टर्म की मदद से डेजिग्नेट किया गया था? तो इसका जवाब है ये, वानिक। मर्चेंट्स जो थे इनको आपका संस्कृत टेक्स्ट टेक्स्ट और इंस्क्रिप्शन में वानिक नाम से जो है डेजिग्नेट किया गया था, या फिर जो टर्म इस्तेमाल किया गया था उनके लिए वो वाणिक था। Who were क्षत्रिय वाणिक? क्षत्रिय वाणिक कौन थे? तो जितना अपन ने पढ़ा उसके बेसिस पे अपन कह सकते हैं क्षत्रिय वाणिक वो थे जो क्षत्रिय भी थे और व्यापार भी करते थे, जो जो आपके क्षत्रियों का धर्म भी निभा रहे थे, और वाणिक यानी कि आपके व्यापारियों को मर्चेंट का धर्म भी निभा रहे थे। तीसरा है मृच्छकटिका डिस्क्राइब्स what. तो मृच्छकटिका जो है इस ये जो आपका पूरे का पूरा सिचुएशन है, ये जो शास्त्रों में बताई गई है उसको ग्राउंड पे जब इंप्लीमेंट करते हैं तो किस तरीके की कॉम्प्लेक्स सिचुएशंस बनती हैं उनको डिस्क्राइब करती है। और एग्जांपल उसके लिए इस्तेमाल किया गया चारुदत्त का, जो एक आपका सार्थवाह यानी कि एक मर्चेंट भी है और साथ ही साथ वो एक ब्राह्मण भी है। इस तरीके की चीजें जो है डिस्क्राइब की गई हैं। तो इसका जो जवाब है आप इस तरह से लिखकर तैयार कर सकते हैं। और इसी के साथ में अपना जो सेक्शन डी है वो भी खत्म हो जाता है। तो अभी तक अपन लोगों ने सेक्शन ए के इक्कीस नंबर वो ले लिए, इसके बाद में आपका सेक्शन ई इसके पांच नंबर वो ले लिए, इसके बाद सेक्शन सी उसके चौबीस में से मैक्सिमम नंबर अपने को मिल सके इस तरह से अपन ने जवाब दिया। और उसके बाद सेक्शन डी इसके 12 मार्क्स वगैरह जो हैं इसमें से भी मैक्सिमम मार्क्स अपन ने फेच करने की कोशिश करी है। और आपका जो पेपर है उसके चार सेक्शंस आपने निपटा दिए हैं। अब अपना जो लास्ट सेक्शन है सेक्शन नंबर बी, अपन लोग उसकी तरफ बढ़ते हैं और इसके जो 18 नंबर है इसमें से मैक्सिमम से मैक्सिमम फेच करने की कोशिश अपन करेंगे। इस तरह से जो है अपन पेपर की तरफ, पेपर में आगे बढ़ेंगे। तो अब अपन लोग सेक्शन बी की तरफ अपने प्रस्थान करते हैं। सेक्शन बी जो है उसको शुरू करेंगे। चले देखते हैं। तो ये जो है यहाँ पर अपना सेक्शन बी शुरू हो जाता है। शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस हैं, इसका जवाब, इसके शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस वगैरह में अपने को जनरली 6 से 8 लाइनों में जो है अपने जवाब वगैरह बनाने हैं। तो देखते हैं इन क्वेश्चंस को और इनको भी सॉल्व करते हैं। तो short answer type question section B, उसमें पहला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 22 अपने से पूछा गया है, explain the language and content of Mahabharata. अब अपने को इसमें क्या करना है, लैंग्वेज और कंटेंट समझाना है महाभारत का। अब अगर ये सवाल 8 नंबर में पूछा जाता तो फिर इसका जवाब आपको और ज़्यादा विस्तार में देना पड़ता और ज़्यादा डिटेल में देना पड़ता, मगर क्योंकि ये क्वेश्चन अपने को 3 नंबर में पूछा गया है, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है, तो ज़्यादा डिटेल में अपने को लिखना नहीं है, ठीक है जी। अपने को कम से कम शब्दों में अपनी बातचीत जो है वो करके ख़त्म करनी है, 6 से 8 लाइनों से ज़्यादा, 60 टू 80 वर्ड से ज़्यादा अपने को नहीं लिखना। तो अपना जो नॉलेज है अब अपने को यहाँ पर उसको श्रिंक करना पड़ेगा, उसको थोड़ा सा समेटना पड़ेगा और थोड़ा सा आप कह सकते हैं कि और ज़्यादा इसको इस तरह से कह सकते हैं समराइज्ड वर्जन जो है उसका अपने अपने को उसका उसका रखना है एग्जामिनर के लिए, अपने को बहुत डिटेल में जवाब नहीं देना। तो जवाब आप इस तरह से लिखना शुरू करें कि भाई लैंग्वेज और कंटेंट जो है महाभारत का उसके ये ये फॉलोइंग फॉलोइंग जो है सेलिएंट फीचर्स हैं, या फिर the language and the content of Mahabharata are discussed below, इस तरीके से लिखना शुरू करें। अब पहली चीज़, क्योंकि उसने लैंग्वेज पूछी है तो अपन पहले कंटेंट पर नहीं जाएंगे, फिर अपन लोग अब लैंग्वेज की ही बात करेंगे। तो लैंग्वेज के नाम से आपने हेडिंग बनाई, उसमें लिखी है कि महाभारत जो है वो संस्कृत भाषा में लिखी गई थी, हालांकि दूसरी भाषाओं में भी जो है आपको इसके वर्जन्स देखने के लिए मिलते हैं। मगर एक इंटरेस्टिंग बात जो निकल कर आती है वो ये है कि वेदों में जो संस्कृत इस्तेमाल की गई है, धर्म सूत्र और धर्मशास्त्रों में जो संस्कृत इस्तेमाल की गई है उसके कंपैरिजन में महाभारत में जो संस्कृत भाषा का इस्तेमाल किया गया वो ज़्यादा सिंपल है और जनरली समझ में आ जाती है
उतनी ज़्यादा आपको कठिन संस्कृत का इस्तेमाल यहाँ देखने को नहीं मिलता जितना वेदों में किया गया या जितना उसके बाद धर्मसूत्र या धर्मशास्त्र लिखने में किया गया। पहला पॉइंट। अब इससे ज़्यादा लैंग्वेज में करने के लिए कुछ नहीं है, या तो आप इसको एक इस तरह से एक पॉइंट में लिख दीजिए या फिर इसी में लैंग्वेज में दो सब पॉइंट बनाकर इस बात को लिख दीजिए कि एक तो भैया संस्कृत लैंग्वेज में तुमने इसको लिखा है, आगे ब्रैकेट में जोड़ दो या उसी में आगे कंटिन्यू कर दो कि हालांकि दूसरी भाषाओं में भी आपको वर्जन इसके देखने के लिए मिलते हैं। और दूसरा पॉइंट ये कि संस्कृत जो है कठिन संस्कृत नहीं है, वेदों वाली यहाँ पर जो आपकी संस्कृत इस्तेमाल की गई है कंपैरेटिवली बहुत आसान है, अगर कोई आदमी सुनेगा समझ में आ जाएगी इस तरीके से। अब इसके बाद में अगला जो पॉइंट आता है वो है कंटेंट का। तो कंटेंट में सबसे इसमें जो है दो तीन बातें अब आपको लिखना पड़ेंगी कि जो कंटेंट है महाभारत का, इतिहासकारों ने इसको दो हिस्सों में डिवाइड किया है। पहला जो हिस्सा है वो होता है आपका नैरेटिव और दूसरा हिस्सा जो है वो होता है डिडैक्टिक। तो नैरेटिव वाला जो सेक्शन है इसमें आपको कहानी देखने को मिलती है, यहाँ पर जो मूल कथा आपकी चल रही है या फिर जो सब प्लॉट आपके चलते रहते हैं, बीच में लाक्षागृह का जो इंसिडेंट आ जाता है, फिर उनको जब आपका निर्वासित कर दिया जाता है तो फिर वो आपका भेष बदल के छुपके रह रहे हैं, इसके बाद में फिर और बाकी सारी चीज़ें और उसमें जो आपके कर्ण की जो कहानी चलती है सब प्लॉट, वो सारी की सारी चीज़ें जो है नैरेटिव वाले सेक्शन में आती हैं। डायडैक्टिक में जो में जो सेक्शन आ जाता है उसमें सोशल नॉर्म्स वगैरह की बातचीत की गई है कि भैया ऐसे रहना चाहिए, ऐसे कंडक्ट करना चाहिए, बेटे का जो है ये धर्म होता है, पति का ये धर्म होता है, पिता का ये धर्म होता है, क्षत्रिय का ये धर्म होता है, एक वेरियर जो है उसका युद्ध भूमि में ये धर्म होता है, फिर वहाँ नियम आपके ये आपका ये जो होता है कि आपके जो संबंध वगैरह हैं, कौन बेटा है भाई है वो मैटर नहीं करता, फिर वहां पे आपका धर्म सिर्फ जो है लड़ना रह जाता है, जब जब तक हो सके वॉर को टालना जो है वो अपना कोशिश करनी चाहिए। इस तरीके की जो भी आपकी जो आपका मतलब एक, एक तरह से कह सकते हैं सोशल प्रिस्क्रिप्शंस हैं, क्या करना है क्या नहीं करना है, समाज में कैसे रहना है कैसे नहीं रहना है, आपको कैसे कंडक्ट करना है कैसे नहीं करना है, क्या आपके डूज हैं क्या डोंट्स हैं, वो सारी की सारी चीजें फिर डिडैक्टिक में आ जाती हैं, ये आप एक्सप्लेन करिए। उसके बाद फिर एक लास्ट पॉइंट कि इसका, अब यहाँ पे ये जो डिवीजन है आपका नैरेटिव और डिडैक्टिक में, तो ये भी नहीं है कि जो चीज नैरेटिव में है उससे रिलेटेड जरा सा भी जो बात आपको डिडैक्टिव में देखने को नहीं मिलेगी और डिडैक्टिक में जो चीजें हैं वो आपको नैरेटिव में देखने को नहीं मिलेंगी। एकदम वाटर टाइट कंपार्टमेंटलाइजेशन नहीं किया गया है, थोड़ा बहुत आपको इधर उधर एक दूसरे में स्पिल ओवर वगैरह जो है वो देखने के लिए मिलता है। पॉइंट यह है कि आज की तारीख में महाभारत को लेके, महाभारत के रिस्पेक्ट में हिस्टोरियंस इस बात को मानते हैं कि ये जो ओवरऑल थीम है ये इस तरह से रखी गई थी कि भैया इसको जितना हो सके इतना ज्यादा ड्रामेटिक और एक मूविंग कहानी रखा जाए जिसके साथ में लोग जो हैं जुड़ सकें। तो नैरेटिव वाला पोर्शन जो था वो मेन थीम थी जिसके साथ में शुरुआत की गई थी। हालांकि डायडेक्टिव पोर्शन जो है बाद में जैसे जैसे समाज आगे बढ़ता चला गया और महाभारत में और ज्यादा चीजें ऐड होती चली गई, वैसे वैसे डायडेक्टिव पोर्शन वगैरह जो है वो वक्त के साथ में इसमें एडअप होते चले गए। या, या तो आप अपने जवाब को यहीं पे कंक्लूड कर सकते हैं, अगर आपको लगता है कि अभी आपका जवाब जो है कंक्लूड नहीं है, आप अगर सेटिस्फाइड नहीं है, वैसे मेरी मेरे अगर आप मानकर चलें इतना बहुत है।
इससे ज़्यादा इसमें करने की ज़रूरत नहीं है, मगर अगर आपको लगता है कि आप इतने में संतुष्ट नहीं है तो फिर आप आगे बढ़ जाइए। दो एक पॉइंट और ऐड कर लीजिए कि इंटरेस्टिंग बात यह है कि संस्कृत ट्रेडिशंस में अगर देखा जाए तो महाभारत को कहानी ना बोलकर इतिहास बोला गया है। इतिहास का जो लिटरल मतलब बनता है वो है थस it was, यानी कि जिस तरीके से ये घटा था उस तरीके से जो है इसको लिख दिया गया है। और इसको अंग्रेजी में जनरली जो है ट्रांसलेट किया जाता है इतिहास के history के रूप में। मगर हिस्टोरियंस जो हैं वो इस चीज़ को लेकर आज भी डाउट में है कि ये कहानी एक्चुअल में कभी घटी भी थी, ये वॉर एक्चुअल में लड़ा गया था या नहीं लड़ा गया था। कई लोग बोलते हैं शायद हुआ था, मगर इसको फिर बड़े लेवल पर जो है वक्त के साथ में आपका फैलाकर लिखा गया है, इमेजिनेटिव आपका कह सकते हैं लिबर्टी वगैरह लेके। कई लोग बोलते हैं कि एट ऑल ये बिल्कुल नहीं हुआ था, किसी की एकदम कपोल कल्पना और वक्त के साथ में जो है वो बढ़ती चली गई और उसमें लोग अपना अपना वर्जन देते चले गए। जो भी हो, पॉइंट यह है कि इस तरीके से जो है आपका कुल मिलाकर वक्त के साथ में जो है कहानी धीरे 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 आगे बढ़ी है और एक आदमी जो है उसकी इमेजिनेशन पर आके बात नहीं रुकती। हिंदुस्तान में हजार सालों का जो एक इतिहास गया है 600 बिफोर कॉमन एरा से लेकर 600 कॉमन एरा के बीच में, उसमें किस तरीके से समाज के बदलाव और परिवर्तन और परिपक्वता जो है वो जो आ रही है उसका कहीं ना कहीं आपको एक असर जो है इस पर्टिकुलर टेक्स्ट के ऊपर देखने को मिलता है। चलें तो इस तरह से जो है इसका जवाब बनकर अपना तैयार होगा। अगला जो क्वेश्चन आता है वो है क्वेश्चन नंबर 23। इसमें बोला गया है या इसमें पूछा गया है explain how will you explain how you will prove that the text of Mahabharata was a dynamic one. अब आप कैसे ये प्रूव करोगे कि जो महाभारत का टेक्स्ट है वो डायनेमिक वन था? पहले तो ये डायनेमिक किस रिस्पेक्ट में इस्तेमाल किया गया? तो भैया एक होता है कि कहानी लिख के रख दी गई है, अब उसको हजार साल बाद भी पढ़ा जाएगा तो वही कहानी होगी, वो स्टैटिक हो गई। जैसे हैरी पॉटर की सात किताबें हैं, लिख दी गई लिख दी गई, एक बार में खत्म है कहानी। अब उसमें आप क्या बदलाव कर लोगे? या फिर लॉर्ड ऑफ द रिंग्स की जो स्टोरीज हैं, अगर आप में से किसी ने वो किताबें पढ़ी हो जे आर आर टॉल्किन्स की, अब वो किताब 1950 के आसपास लिखी गई थी या उसके पहले लिखी गई थी, वो लिख दी गई लिख दी गई, अब चाहे उसे सन 2022 में पढ़ो या 3022 में पढ़ो, कहानी तो वही रहेगी, उसमें बदलाव नहीं आएगा। अब ये जो स्टोरी है वो स्टैटिक हो गई है, ये डायनेमिक नहीं है, क्योंकि इसको एक बार लिख दिया गया, इसमें बदलाव नहीं हो रहा। डायनेमिक कहानी वो होती है जिसमें हर कालखंड में कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ नया जुड़ता जा रहा है। आज से 100 साल पहले उस कहानी को पढ़ोगे तो उसमें जो चीजें थी और आज 100 साल बाद जब आप उस कहानी को पढ़ रहे हो तो उसमें जो चीजें आपको देखने को मिल रही हैं उसमें अंतर आपको समझ में आता है। पुरानी कहानी हो सकता है मूल कहानी चल रही हो, मगर जो 100 सालों के बदलाव बीच में आ गए थे इनको भी ऐड कर दिया गया है उसमें। इसको इस तरह से समझते हैं कि महाभारत की जो कहानी है आज की तारीख में काफी हद तक जो है स्टैटिक सी हो गई है। आज की तारीख में बात कर रहा हूं, स्टैटिक सी हो गई है क्योंकि इसको लिख दिया गया है, इसको क्रमबद्ध कर दिया गया है, इसको जो है कटिबद्ध कर दिया गया है। मगर जब छह सौ बीसी, six hundred before common era से 600 कॉमन एरा के बीच में जब तक इसको लिखना शुरू नहीं किया गया था या जब इसको शुरुआत में लिखा जा रहा था तो वक्त वक्त पे जो है आपका समाज में जो बदलाव आ रहे थे वो सारे के सारे बदलाव इसमें शामिल किए जा रहे थे। अगर वही बदलाव वही प्रक्रिया आज की तारीख में भी चलती तो हो, हो सकता है आज की तारीख में जो मोबाइल्स वगैरह का जिक्र आता है ये सारी की सारी बातें भी महाभारत में डाल दी जाती हैं और पता चलता है कि कृष्ण और अर्जुन जो है वो सेल्फियां खींच रहे हैं।
कहने का सिर्फ इतना मतलब है कि जैसे जैसे वक्त आगे बढ़ता है, समाज में आने वाले बदलावों को अगर आप अपने उस पर्टिकुलर टेक्स्ट में शामिल करते चले जा रहे हो तो कहीं ना कहीं उससे आपकी कहानी जो है वो डायनेमिक हो जाती है। और महाभारत में ये चीज़ आपको देखने को मिल रही है, तो आप अपने को यही चीज़ एक्सप्लेन करनी है कि आप ये समझा दो, आप ये प्रूव करके बताओ कि महाभारत का जो टेक्स्ट है वो डायनेमिक कैसे है। अब ये चीज अपन एक्सप्लेन करते हैं। देखिए, तो आप इसका जवाब ऐसे लिखें कि भैया इन इन पॉइंट्स की मदद से जो है हम लोग इस बात को प्रूव करते हैं, और हम लोग इस निष्कर्ष पर निकलते हैं कि महाभारत का जो ये टेक्स्ट है वो डायनेमिक था। क्या कि महाभारत की जो ग्रोथ है वो संस्कृत के वर्जन पर नहीं रखी, नहीं रुकी। मूल कहानी को पहले तो सुनाया गया, एक से दूसरी, दूसरे से तीसरी जनरेशन को सुनाया गया, पाली भाषा में सुनाया गया, प्राकृत भाषा में सुनाया गया, संस्कृत में सुनाया गया, वो बात की बात है, वो नहीं पता अपने को। मगर एक्चुअल में जब इस कहानी को लिखा गया वो लिखी गई संस्कृत में। अगर ये कहानी डायनेमिक ना होकर स्टैटिक होती है, रुक गई होती वहीं पर, तो फिर संस्कृत वर्जन खत्म हो जाना, संस्कृत वर्जन के साथ में बात खत्म हो जानी चाहिए थी, मगर ऐसा हुआ नहीं। संस्कृत से ये फिर कई सारी और भाषाओं में ट्रांसलेट हुई, और और सारी भाषाओं में जब ट्रांसलेट हुई तो उनके अपने खुद के वर्जन निकल कर आए। वो एग्जैक्टली शब्द बाय शब्द या फिर वर्ड बाय वर्ड जो है आपने संस्कृत को जस का तस ट्रांसलेट नहीं कर दिया। आपने किया क्या है, आपने यहां पर संस्कृत वर्जन के बाद जो दूसरे वर्जन वगैरह आए उन वर्जन्स में आपने उन वर्जन्स में आपने आ, अपनी तरफ से जो भी अपने जो क्षेत्र की भाषा है उसमें आपने अपनी तरफ से और भी काफ़ी सारी चीज़ें ऐड करी हैं। तो एक तो संस्कृत पर जाके कहानी रुक नहीं गई संस्कृत वर्जन पे, दूसरी भाषाओं के दूसरे वर्जन्स भी आपको देखने को मिले, और हर वर्जन एक दूसरे से जो है आइडेंटिकल नहीं है, सब में अपने कुछ ना कुछ वेरिएशंस आपको देखने को मिलते हैं। पहली चीज़, यानी कि सब कुछ ना कुछ अपना जोड़ रहे हैं, घटा रहे हैं। पहली बात, over the centuries version of the epic were written in a variety of languages through an ongoing process of dialogue between people, communities and those who wrote the text. अब हुआ ये कि वक्त में, वक्त के साथ में जब हर एक शताब्दी के अनुसार आप देखो, हजार सालों का जो वक्त है जिसमें महाभारत ओवरऑल अपने उस प्रेजेंट फॉर्म में आई है, तो उसमें अपने को एक बात देखने को मिलती है कि इस महाकाव्य को लिखते वक्त एक तो कई सारी भाषाओं का इस्तेमाल हो रहा है, कई सारे लोग जो है इस पूरी प्रक्रिया में शामिल हैं, वो लोग जो इस कहानियों को सुन रहे हैं और अपनी तरफ से उस पर कुछ ना कुछ कह रहे हैं, पूरे की पूरी कम्युनिटीज जिनका जिक्र उसमें आ रहा है, और वो लोग जो इन कहानियों को एक्चुअल में जो है क्रमबद्ध कर रहे हैं, लिख रहे हैं, इनके बीच में आपस में डिबेट, डिस्कशन और डायलॉग्स लगातार होते हुए दिख रहे हैं, और उसका असर आपको लगातार आपके बदलते हुए वर्जन्स पर समझ में आ रहा है। Several stories that originated in specific regions or circulated among certain people found their way into the epic. अब ये बड़ी इंटरेस्टिंग चीज है कि कई क्षेत्रों की जो कहानियां थी, लोग लोक श्रुतियां थी, लोग आपके जो गीत वगैरह थे और आपकी जो बेसिक आपकी रीजनल जो फोल्कलोर वगैरह थी, उसको भी कहीं ना कहीं उन्होंने अपने क्षेत्र की महाभारत में शामिल कर लिया। सेंट्रल स्टोरी जो थी वो उसको कई सारे अलग अलग तरीकों से कहा गया है, कई सारे मेथड्स के मदद से कहा गया है, और एपिसोड्स वगैरह जो थे कई बार उनका इस्तेमाल कर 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 आपने स्कल्पचर और पेंटिंग में थीम के तौर पर इस्तेमाल किया। अब जो खास तौर पे आपको अपने घरों, कई कई सारे लोगों के घरों में आपको वो सीन देखने को मिलता होगा कि जिसमें भगवान कृष्ण जो हैं वो अर्जुन को बाकायदा गीता का जो है उपदेश दे रहे हैं, दोनों तरफ आपकी सेनाएं खड़ी हुई हैं, या फिर एक वो फोटोग्राफ देखने को मिलता है जिसमें भगवान कृष्ण ने जो है आपका रथ का पहिया उठा रखा है और अर्जुन उनके पैरों में जो है पड़ा हुआ है और कर्ण जो है सामने हाथ बांध के खड़ा हुआ है और नीचे वो श्लोक लिखा हुआ है यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवतु भारतस्य करके। तो अब ये जो थीम है इसका जबरदस्त इस्तेमाल जो है किया गया स्कल्पचर्स में, पेंटिंग्स में, डांसेस में इसको थीम के तौर पर इस्तेमाल किया गया। तो कहीं ना कहीं ये कहानी रुकी नहीं, ये एक महाकाव्य होने के नाम से सिर्फ पन्नों में बंद होकर नहीं रह गया ये, या ताड़पत्रों में बंद होकर नहीं रह गया, ये इंसानों की जिंदगियों में जो है शामिल हुआ और ये इस तरीके से इन्फ्यूज कर गया कि अब महाभारत जो है रगों में बहता है हिंदुस्तान के कल्चर के और उससे इसको जो है सेपरेट नहीं किया जाता। तो कई सारे जो थीम्स हैं उसके चलते बहुत से परफॉर्मिंग आर्ट्स वगैरह निकल कर आए, narration, narrative, drama, art, literature, हर चीज को जो है इसने कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं आपका इंस्पायर किया है। अगर मैं आज की तारीख का लेटेस्ट एग्जाम्पल लूं तो जो आपकी बाहुबली मूवी के डायरेक्टर थे उन्होंने बोला है कि मैंने जो अपनी कहानी का मेन थीम या इंस्पिरेशन उठाई है वो महाभारत से उठाई है। तो आज तक अगर आप मॉडर्न डे की भी बात करोगे तो महाभारत जो है हिंदुस्तान के नैरेटिव का, हिंदुस्तान की कल्चर का ऐसा हिस्सा है कि आज की तारीख में भी जो फिल्में बन रही हैं कहीं ना कहीं एपिक्स वगैरह जो बनाई जा रही हैं वो इंस्पिरेशन ले रही हैं। तो इससे जब एक कहानी आपकी ज़िंदगी को इस तरीके से इंस्पायर कर रही है कि आज की तारीख में जो आपकी मेगा ब्लॉकबस्टर मूवीज बन रही हैं वो तक अपनी इंस्पिरेशन उसी मूल कहानी से उठा रही हैं, तो इससे फिर ये बात समझ में आती है कि ये एक आपका डायनेमिक टेक्स्ट है, ये एक आपका स्टैटिक टेक्स्ट नहीं है। तो इस तरीके से आप जो है इसको कंक्लूड कर सकते हैं। चलें अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 24। तो नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 24। इसमें पूछा गया है what do you know about the authors and the period when Mahabharata was compiled, explain. आप आ, उस वक्त के जो ऑथर्स थे और उस पीरियड के बारे में क्या जानते हैं जब महाभारत को कंपाइल किया गया, यानी कि 600 बिफोर कॉमन एरा से लेकर 600 कॉमन एरा के बीच में जब महाभारत को क्रमबद्ध किया गया। मूल कहानी बहुत पहले से चली आ रही है, किसी के पास सही हिसाब किताब नहीं है उसका, मगर जब इसको लिख कर रखा गया ताड़पत्रों में या जहां पर भी, क्योंकि पेपर का इस्तेमाल तो होता नहीं था, तो ताड़पत्रों में या या ब्रांच या आपका जो आपके जो पेड़ों की बार्क्स होती हैं उसमें जहां पर भी आपने इसको लिखना शुरू किया, इनको जब आपने संकलन शुरू किया इनका, तो उस वक्त का जो कालखंड चल रहा था उस पूरे के पूरे टाइम पीरियड और इसको लिखने में जो ऑथर्स वगैरह लगे थे, शामिल हुए थे, इनके बारे में आपको क्या समझ में आता है, ये आपने को एक्सप्लेन करना है। यही सवाल घुमाकर इस तरह से पूछा जाता है, who compose the original story of the text of Mahabharata, describe the various stages through which the Mahabharata was completed between the fifth century before common era and 400 common era. तो इस अब ये जो पहली लाइन है अगर इसको हटा दिया जाए तो जो सेकंड लाइन से क्वेश्चन है वो लगभग लगभग इसी चीज को घुमा के दूसरी तरीके से पूछा गया है। यहाँ पे बोल दिया गया कि तुम्हें महाभारत जिस कालखंड में लिखी गई थी उस कालखंड के बारे में और उसमें जो लिखने वाले ऑथर्स वगैरह थे उसके बारे में तुम्हें क्या समझ में आता, तुम ये, ये बात हमें बता दो। इसी चीज को घुमा के सेकंड लाइन से पूछ लिया कि जो अलग अलग स्टेजेस गई हैं महाभारत की, जिसमें fifth century before common era से लेकर फोर हंड्रेड या फिर फोर्थ सेंचुरी कॉमन एरा तक के बीच में अगर इसको एक्सप्लेन ये जो टाइम पीरियड है जिसमें इसको लिखा गया है, जिसमें इसको कंप्लीट किया गया, उसमें वेरियस स्टेजेस आप समझा दो। जब ये वेरियस स्टेजेस समझाओगे तो बेसिकली अलग अलग स्टेजेस में आए हुए ऑथर और ये जो पूरा कालखंड है इसमें जो अलग अलग पीरियड आए थे उसका आपको डिस्क्रिप्शन करना ही पड़ेगा। तो ये जो है सवाल दो तरह से पूछा जा सकता है। चलें लिखना शुरू करते हैं। तो जो इसमें जो ये पहली लाइन है, who compose the original story of the text of the Mahabharata. तो महाभारत जो है, पहली चीज तो ये कि ओरिजिनल कहानी बहुत पहले से चली आ रही है। इसके बारे में हिस्टोरियंस का मानना यह है कि जो बार्ड्स प्लस चैरिटियर्स हुआ करते थे, जो आपके सारथी हुआ करते थे, जो साथ ही साथ आपका आ, जो आपका जिन क्षत्रियों को वो बैटल फील्ड में लेकर जाया करते थे, उन क्षत्रियों का गुणगान करते हुए वो आपका कविताएं गाते थे, लोकगीत गाते थे, उन लोगों ने कहीं ना कहीं आपस में बातचीत करते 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 मूल कहानी गढ़ी थी और उसके बाद में फिर वो जनरेशन टू जनरेशन जो है ट्रांसमिट हुई है। तो पहली जो लाइन है इसका जवाब आप इस तरीके से दे सकते हैं। अब जो मेन क्वेश्चन है, चाहे तो इसको ऐसे देख लें चाहे तो इसको ऐसे देख लें, इसका जवाब इस तरह से बनता है कि महाभारत जो है वो लगभग हजार सालों का एक कालखंड गया है। आप जनरली अपने को एनसीईआरटी में six century before common era से लेके सिक्स सेंचुरी कॉमन एरा तक का टाइम पीरियड दिया जाता है। कई बार मगर लोग उसका सौ साल जो है सौ साल आगे पीछे के काट देते हैं और वो पाँच सौ से लेके बीसी से लेके चार सौ सी तक के बीच का जो है स्पेसिफिक टाइम पीरियड गिनते हैं। डजेंट मैटर, आप सिक्स बीसी टू अगर सिक्स सी लिखोगे तो भी चलेगा, ये टाइम पीरियड लिखोगे तो भी चलेगा। तो इसका जवाब ऐसे बनता है कि महाभारत जो है इस पर्टिकुलर हजार सालों के टाइम पीरियड में, इस कालखंड में जो है कंपोज की गई थी। ओरिजिनल स्टोरी जो है वो चैरिटियर बार्ड्स वगैरह के द्वारा लिखी गई थी, जिनको पॉपुलरली सुतास के नाम से या सूतास के नाम से जो है जाना जाता था या सूत नाम से जाना जाता था। बार बार इसका जिक्र भी आया है, कर्ण को जो है बार बार सूत पुत्र सूत पुत्र बोला गया है, तो इनको हिंदी, इनको संस्कृत भाषा में सूत बोला जाता था, इंग्लिश में सुताज लिखा गया। अब इसकी जो वेरियस स्टेजेस वगैरह हैं वो कौन कौन सी हैं? ब्राह्मणों ने एक्चुअल कहानी को 500 या 600 बिफोर कॉमन एरा के आसपास से जो है यूनाइट करना शुरू किया, इसका संकलन शुरू किया। इस टाइम पीरियड में आपकी जो आ, जो महाजनपदें थी या जो चीफडम्स थी, कुरु हो गई, पंचाल हो गई, ये लोग किंगडम्स वगैरह बन रहे थे स्टेप बाय स्टेप। तो जैसे जैसे ये किंगडम बनते चले जा रहे थे, इंपॉर्टेंट होते चले जा रहे थे, तो वैसे वैसे कुरु और पंचाल जो है इन किंगडम्स को खास तौर पर प्राइमरीली जो है इस पर्टिकुलर कहानी का पार्ट बनाया गया। 200 बिफोर कॉमन एरा से लेकर 200 कॉमन एरा के बीच में दो चीजें हुई हैं, मनुस्मृति लिखी गई है और दूसरा भगवान विष्णु की जो पूजा थी वो इंपॉर्टेंट होती चली गई। साथ ही साथ भगवान कृष्ण को भगवान विष्णु के एक अवतार के रूप में जो है रिकॉग्नाइज किया गया। हुआ यह कि भगवान विष्णु का जो है जिक्र आपको अच्छा खासा देखने के लिए मिला फिर महाभारत में, और उसके बाद भगवान कृष्ण को भगवान विष्णु के अवतार के रूप में एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा करते हुए महाभारत में हम लोग देखते हैं। 200 से लेकर 400 कॉमन एरा के बीच में बात करोगे तो मनुस्मृति लिखी जा चुकी थी और समाज के ऊपर लागू हो रही थी, तो ज्यादा बेटर तरीके से जो है समाज में इस बात को अंदर और इन्फ्यूज किया जा सके। तो क्योंकि महाभारत की कहानी बार बार सुनाई जा रही है, मनुस्मृति ऐसा जो है सबको सुना सुना के पढ़ा पढ़ा के बताई नहीं जा रही है, मगर उसके नियम कायदे लागू करवाए जा रहे हैं। तो इस सोच के साथ में कि मनुस्मृति की जो आपकी टीचिंग्स हैं अगर महाभारत में डाल दी गई तो कहानी बार बार सुनाई जा रही है लोगों को, तो उनके दिमाग में भी जो है मनुस्मृति के रूल्स एंड रेगुलेशंस बैठेंगे। इस बात को ध्यान में रखते हुए 200 बिफोर कॉमन एरा से लेकर 400 कॉमन एरा के बीच में कई सारे आपके डाइडैक्टिक डाइडैक्टिक सेक्शंस जो थे जिनको आप आ, कई बार ऐसे बोलते हैं कि कई सारे आपके जो डूज थे और कई सारे आपके जो डोंट्स थे इनको जो है आपने शामिल कर दिया है। जो सामाजिक डूज और सामाजिक डोंट्स हुआ करते हैं सोसाइटी के, उनको आपने शामिल कर दिया कहानी में, ताकि समाज में ये जो आपका वर्ण व्यवस्था है और बाकी सारी चीजें हैं ये अच्छे से क्रिस्टलाइज होकर बैठ जाएं। इन सारी चीजों के चलते हुआ ये कि दस एक हजार श्लोक के अंदर जो कहानी खत्म हो सकती थी या हो रही थी वो एक लाख से ज्यादा श्लोक तक चली गई। और आज की तारीख में जो है या फिर उस वक्त से ही जो है एक लोक श्रुति चली कि भाई ये सारी की सारी चीजें ये जो है एक ही व्यक्ति ने लिखी है और इनका जो नाम है वो आपका व्यास है, या फिर जो व्यास मुनि है उन्होंने इसको लिखकर तैयार किया है। हालांकि कई लोग इसको इस तरह से भी बोलते हैं कि भगवान व्यास जो आपके भगवान गणेश हैं उन्होंने जो है पूरी की पूरी कहानी अपना दांत जो है उसको तोड़कर लिखी थी और व्यास ने सिर्फ कथा सुनाई थी। अब ये लोक श्रुति भी चलती है। साथ ही साथ महाभारत को पहले महाभारत के नाम से जाना भी नहीं जाता था, इसको जय संहिता या जय संहिता बोला जाता था, बाद में फिर इसका नाम जो है महाभारत पड़ गया। तो इस तरीके से जो है इसका जवाब आपका बनकर तैयार होता है। चलें अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 25। तो नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25। अब इसमें अपने से पूछा गया है mention any two features of gotras as per Brahminical practice. गोत्रों के दो फीचर अपने को, या गोत्र का जो ये पूरा का पूरा प्रैक्टिस थी ब्राह्मणों के द्वारा जो शुरू किया गया था, इसके दो फीचर्स जो हैं आपको एक्सप्लेन करना है। What evidences do we get from the Shatavana inscriptions regarding the inheritance of the Gotras? अब हमको शतावनाओं का जो इंस्क्रिप्शन है वहां से गोत्रों के इनहेरिटेंस के रिस्पेक्ट में क्या एविडेंसेस मिलते हैं ये भी बताना है। तो बेसिकली दो तीन बातें पूछी गई हैं। पहला तो ये कि आप दो फीचर समझा दीजिए गोत्रों के जो ब्राह्मणिकल प्रैक्टिस ब्राह्मणों के द्वारा शुरू की गई थी, पहली चीज। उसके बाद में जो सेकंड हिस्सा आता है वो ये बोलता है कि शतावनाओं का जो इंस्क्रिप्शन है वहां से अपने को क्या एविडेंसेस मिलते हैं गोत्रों के इनहेरिटेंस वगैरह के बारे में। तो इसका जवाब अपन इस तरह से लेना शुरू देना शुरू करेंगे कि थाउजेंड बिफोर कॉमन एरा के आसपास से ब्राह्मणिकल प्रैक्टिस ये जो गोत्र वगैरह की है ये शुरू हुई थी, या फिर ये प्रैक्टिस ब्राह्मणिकल प्रैक्टिस जिसमें लोगों को गोत्रों में क्लासिफाई किया गया था इसकी शुरुआत हुई थी। इसके जो दो इंपॉर्टेंट फीचर निकल कर आते थे वो ये थे कि हर एक जो गोत्र है वो किसी ना किसी वैदिक मुनि या वैदिक ऋषि के नाम पर रखा गया था, और वो सारे लोग जो किसी एक पर्टिकुलर गोत्र को बिलोंग करते थे वो ये माना जाता था कि यार ये जो है सारे के सारे उस ऋषि के डिसेंडेंट हैं। जैसे कश्यप गोत्र हो गया तो कश्यप मुनि के नाम पर इसका जो है रखा गया है, वशिष्ठ गोत्र हो गया तो वो वशिष्ठ मुनि के नाम पर रखा गया। अब जितने लोगों का गोत्र कश्यप होगा उनके लिए ये माना जाता था कि वो सारे के सारे ऋषि कश्यप के जो है वंशज हैं या ऋषि ऋषि कश्यप की औलादें हैं। और इसी तरीके से आपका जो वशिष्ठ हैं उनके लिए ये माना जाता था कि ये सारे के सारे जो वशिष्ठ गोत्र के हैं ये सारे के सारे ऋषि वशिष्ठ के बच्चे हैं या फिर ऋषि वशिष्ठ जो हैं उनके वंशज या औलादें हैं, इस तरीके से। तो पहला तो ये पॉइंट हो गया। दूसरा ये कि महिलाओं से, लड़कियों से ये एक्सपेक्ट किया जाता था कि जब तक उनकी शादी नहीं होगी तब तक वो अपने पिता का गोत्र रखेंगी, मगर जब उनकी शादी हो जाएगी तो उसके बाद में वो अपने पिता का गोत्र गिव अप कर देंगी और अपने पति का जो गोत्र है, हस्बैंड का जो गोत्र है उसको अडॉप्ट कर लेंगी। और उसके बाद और उसके बाद में उस गोत्र के अनुसार जो है अपने आप को कंडक्ट करेंगी। एक बात। दूसरी बात यह कि एक ही गोत्र के जो दो लोग होंगे वो आपस में शादी नहीं कर सकते। एक इंपॉर्टेंट फैक्टर ये आज तक जो है कई जगहों पे माना जाता है कि अगर आप एक गोत्र के हैं तो फिर आप शादी नहीं कर सकते। इसको याद रखने वाली बात है। इस चीज़ को आज भी हरियाणा और इस तरफ के जो इलाके हैं जहाँ खाप पंचायतें लगती हैं, बहुत रेडिकली जो है इस चीज़ को माना जाता है, बहुत इंश्योर करवा कि एक ही गाँव में शादियाँ नहीं होती, एक ही गोत्र में शादी नहीं होती, इस तरीके की काफ़ी सारी चीज़ें जो हैं की जाती हैं। मगर पॉइंट यह है कि ये दो फीचर्स आपके निकल कर आते हैं। चलें आगे बढ़ते हैं। अब शतावनाओं के जो इंस्क्रिप्शंस के एविडेंस वगैरह के बारे में बात की गई है, गोत्रों के बारे में, उस पर बात कर लेते हैं कि the evidences we get from Shatavahana inscription regarding regarding the inheritance of gotras are as follows. तो शतावनाओं से जो आपको जानकारी मिलती है गोत्रों के बारे में, उस पर थोड़ा बात कर लेते हैं कि inscription provide information which permits historians to get the family ties including marriages. तो यहाँ पर जो इन्फॉर्मेशन मिलती है शतावनाओं के बारे में गोत्र वगैरह से रिलेटेड, उससे ये समझ में आता है इतिहासकारों को कि ये फैमिली के जो टाइज हैं वो किस तरह से बन रहे थे, शादियां जो हैं आपस में किस तरीके से हो रही थी, काफी सारी चीजें। यहां से एक बात और समझ में आती है कि कई सारी आपकी जो शतावना रूलर्स के साथ जिन महिलाओं की शादी हुई थी, उन्होंने अपने जो गोत्र वगैरह हैं, जो अपने पिता के गोत्र हैं, वो गिव अप नहीं किए थे। इंटरेस्टिंग बात है, लिखा क्या गया है कि अब जब एक लड़की की शादी होगी तो वो अपने पिता का गोत्र छोड़ के अपने पति का गोत्र अपना लेगी, मगर शतावनाओं के रूलर्स में, शतावना रूलर्स के साथ में ये बात देखने को मिलती है कि बहुत सी महिलाएं जिन्होंने शतावना रूलर से शादी करी, उन्होंने अपने पिताओं के गोत्र जो है उनको रिटेन किया, उनको इस्तेमाल करना बंद नहीं किया। इनफैक्ट कई जगहों पे आपको ये देखने को मिलता है कि उनके जो नाम है बाकायदा उनके गोत्र गोत्र वगैरह जो है उनसे निकल कर आ रहे थे। ठीक है जी, जैसे आपका गौतम हो गया या वशिष्ठ हो गया, यहां से आपके जो है नाम वगैरह निकल कर आ रहे थे और ये चीज आपको देखने को मिलती है। They had names derived from gotra such as Gautama and Vasishtha which were their father's gotra instead of adopting the names from their husband's gotra. अभी बड़ी इंटरेस्टिंग बात निकल कर आती है, यहाँ पे महिलाएं क्या कर रही हैं, अपने पिताओं के गोत्र जो हैं उनको ही लेकर चल रही हैं, उनके बाकायदा जो नाम है उन्हीं गोत्रों के बेसिस पर रखे गए। वो शादी के बाद अपने पति का जो गोत्र है उसको अडॉप्ट नहीं कर रही और उसके बेसिस पर एक नया नाम नहीं अडॉप्ट कर रही। अब ये तो खैर ये काम नहीं कर रही है, मगर कई जगहों पर आपको ये प्रथा देखने को मिलती है। बाकायदा रानी लक्ष्मीबाई तक ने जो है इस चीज का पालन किया था कि शादी के पहले नाम कुछ और है, शादी के बाद जो है नाम कुछ और हो गया। शादी के पहले शायद उनका नाम मनु हुआ करता था, बाद में नाम जो है मणिकर्णिका वगैरह पड़ गया। तो ये जो प्रैक्टिस थी कि लड़की जो है उसका नाम तक जो है शादी के बाद में बदल जाता था, उसके पीछे कहीं ना कहीं वजह ये गोत्र वगैरह का हुआ करता था कि आप अपना पिता का गोत्र छोड़ के पति का गोत्र पकड़ोगे और पिता के गोत्र के बेसिस पर जो नाम दिया गया था फिर वो भी छोड़ दोगे और पति के गोत्र के बेसिस बेसिस पर एक नया नाम अडॉप्ट कर लोगे। बाद में ये प्रैक्टिस खैर जो है इस तरह से चेंज हो गई कि लड़की का नाम ही ऑल टुगेदर बदल दिया जाएगा शादी के बाद में, मगर वो गोत्र जो है उस, वो उसके चेंज होने का जो कंसेप्ट है उसके पीछे एक लॉजिक रखता था। तो इस तरीके से कई, हालांकि होता यह था, मगर यहाँ पे देखने को मिलता है कि ये अपने पति के, अपने पिता का गोत्र छोड़ के उससे जो नाम मिला था उसको छोड़ के पति का गोत्र और उसके बेसिस पर एक नया नाम अडॉप्ट नहीं कर रही हैं। कई जगहों पर शताब्दियों के केस में ये देखा गया है, कई जगहों पर ये होता भी था, मगर यहां पर अपने कोई होता हुआ नहीं दिख रहा।
कुछ जो है आपकी महिलाएं शतावना डायनेस्टी की वो एक ही गोत्र से बिलोंग करती थी। अब यहाँ पर भी बड़ी एक इंटरेस्टिंग बात आती है कि एक ही गोत्र में आप शादियाँ नहीं कर सकते, मगर यहाँ पे एक ही गोत्र की कई लड़कियों से जो है शतावनाओं ने शादियाँ करी हैं। तो कुछ जो आपकी शतावना रूलर्स वगैरह की आ, की जो आपकी वाइफ्स थी वो सब एक ही गोत्र की आपको देखने को मिलती हैं। और ये जो आपका एक्सोगेमी का आइडिया है, यानी कि आपको अपने कुटुंब से बाहर शादी करनी है, ये उसका भी जो है कहीं ना कहीं वायलेशन होता हुआ आपको देखने को मिल रहा है। शतावनाओं के केस में आपको एंडोगेमी की जो प्रैक्टिस है वो भी समझ में आती है, जो वर्ण व्यवस्था के या जो आपके नियम कायदे बनाए गए थे उसके खिलाफ जाती हुई दिखती है। चलें अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 26। तो नेक्स्ट अपना क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर 26। इसमें अब अपने से पूछा गया describe the positions of untouchables in ancient society. Ancient society में आपके जो अनटचेबल्स थे उनकी क्या पोजीशन थी, इसको अब अपने को एक्सप्लेन करना है। तो इसका जवाब आप इस तरह से लिख सकते हैं कि जो ब्राह्मण्स ने आपका सोशल एक जो सिस्टम बनाया था, चार वर्णों की व्यवस्था बनाई थी, वक्त के साथ में जब उसका इम्प्लीमेंटेशन वगैरह हुआ तो उसमें जो है एक शार्प सोशल डिवाइड आपको देखने को मिला और उसमें एक सर्टेन कैटेगरी के जो लोग हैं उनको अनटचेबल्स के रूप में क्लासीफाई किया गया। इसमें कौन लोग आते थे? ब्राह्मणिकल नॉर्म्स के अनुसार देखा जाए तो एक एग्जाम्पल जो है वो बनता है चांडाल्स का या चांडालों का, कि जो चांडाल्स की कैटेगरी में जिन लोगों को रखा गया था उनको अनटचेबल यहाँ पे माना जाता था। अभी जो पूरा का पूरा कंसेप्ट था टचेबिलिटी या फिर अनटचेबिलिटी का, ये नोशन इस बात के ऊपर पे बना हुआ था कि कुछ एक्टिविटीज जो हैं, जैसे कि वो जिसमें खास तौर पे आपको रिचुअल्स परफॉर्म करने हैं, ये सेक्रेड हैं, ये पवित्र हैं और इनको करने मात्र से जो है आप पवित्र हो जाते हैं। अब इनका कहना यह था कि अब जो ये सारी एक्टिविटीज कर रहे हैं वो पवित्र हो गए हैं और इसलिए उनको इस तरीके के लोगों से बचना चाहिए या इस तरीके के लोगों के हाथों से खाना नहीं लेना चाहिए, उनसे बचना चाहिए जिनको अनटचेबल या फिर आपका इम्प्योर माना गया है। और इनफैक्ट वक्त के साथ में ये स्थिति आ गई कि आपने छूना भी नहीं है, आप उनकी परछाई से भी बचो, आपने उनको देखना भी नहीं है, वगैरह वगैरह, इस तरीके की चीज़ें जो है डेवलप होती चली गई। अब इसी ये जो ये जो प्योरिटी का शार्प कंसेप्ट था, ये जो प्योरिटी का कंसेप्ट था, इसी के शार्प कॉन्ट्रास्ट में आपको एक और कंसेप्ट देखने के लिए मिलता है, वो है इम्प्योरिटी का, या फिर वो आपको ये, या फिर ये जो कंसेप्ट है वो ऐसा है कि कुछ एक्टिविटीज जिनको करने पर आपका जो है आपको प्योर माना जाता है, उसके शार्प कॉन्ट्रास्ट में या फिर उसके एग्जैक्ट एग्जैक्ट अपोजिट में कुछ एक्टिविटीज ऐसी ऐसी थी जिनको पॉल्यूटिंग माना जाता था, जिनको अगर आपने किया है तो आप अपवित्र आप अपवित्र हो जाएंगे। इसमें खास तौर पे अगर आप जो लाश वगैरह हैं उनको अगर आप हैंडल कर रहे हैं वो आ गई, और जो आप जानवर वगैरह हैं, डेड एनिमल्स वगैरह की अगर डेड बॉडीज वगैरह हैं आप उनको हैंडल कर रहे हैं वो आ गई। ये सारी की सारी चीज़ें जो हैं ये मानी जाती थी कि ये आपको इम्प्योर करती हैं, और वो सारे लोग जो ये सारा काम परफॉर्म करते हैं उनको चांडाल बोला जाता था, इंग्लिश में चांडालाज बोला जा रहा है। और ये जो है सबसे आपका पूरा का पूरा जो कास्ट या फिर वर्ण व्यवस्था की पूरी जो हायरार्की बनाई गई थी उसमें सबसे नीचे की तरफ में आते थे। इनका टच या माना जाता था कि आपको अपवित्र कर देगा, इम्प्योर कर देगा। कई लोग ये बोलते थे इनको देखने मात्र से जो आप अपवित्र हो जाएंगे, इस तरीके की चीजें। आपके दो कालखंडों में दो आपके चाइनीज ट्रैवलर्स आए, फाजियान और ह्यूनसांग, दोनों ने जो है आपका चांडालों की जो बुरी स्थिति थी, लगभग इन दोनों के बीच में आने में भी 200-300 सालों का फर्क है, इन्होंने चांडालों की जो स्थिति है उसका बड़ा दयनीय वर्णन किया है, इनकी स्थितियां बहुत खराब थी, तो ये बहुत बुरी कंडीशंस वगैरह में जो है रहा करते थे। और मनुस्मृति ने बाकायदा चांडालों के लिए कुछ ड्यूटीज वगैरह थी वो आपका स्पेसिफाई की हुई थी, ले डाउन किया था कि आपने जो है कुछ आपकी ड्यूटीज हैं जिनको मानना है, कुछ चीज़ें हैं जो आपको करना है, और उसी के और ये सारी की सारी जो ड्यूटीज वगैरह हैं वो समाज में जो है उनका जो स्टेटस था उसके अनुसार थी, प्लस कहीं ना कहीं उन्हीं ड्यूटीज के चलते उनका जो है समाज में एक स्टेटस वगैरह डिटरमाइन किया गया था। चले, तो इस तरीके से जो है इसका जवाब बनकर तैयार होता है। अब अगला जो क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर 27, इसमें पूछा गया है describe the various stages through which Mahabharata was compiled in the twentieth century. अब अपने को यह बताना है कि वो सारी अलग अलग स्टेजेस कौन सी हैं जिसके चलते या जिसके तहत जो है बीसवीं शताब्दी में, यानी कि सन 1900 का जो आपका ये शुरुआती वक्त गया है, 1950 या 1960 के पहले पहले तक ये सारा काम हो गया था, इसमें आपने महाभारत का जो क्रिटिकल एडिशन बनाया है या फिर इसका जो संकलन किया है, इसका कंपाइलेशन किस तरीके से किया था, अपने को ये चीज एक्सप्लेन करनी है। देखते हैं सर, तो अपने को इस सवाल का जवाब इस तरह से देना है। देखिए इसमें दो तीन बातें पूछी हैं। पहला तो आपने को वेरियस स्टेजेस जो हैं वो बतानी है और वेरियस स्टेजेस को फिर अपने को एक्सप्लेन करना है। और कब की बात की जा रही है, ट्वेंटियथ सेंचुरी में जो आपका संकलन बनकर तैयार हुआ है, यानी कि जो क्रिटिकल एडिशन है महाभारत का, जिसके बारे में बातचीत के साथ में आपका चैप्टर नंबर थ्री या फिर थीम नंबर थ्री शुरू होता है, उसकी बातचीत की गई है। सवाल का जवाब आप इस तरह से देना शुरू करें कि जो आपका कंपाइलेशन का काम शुरू हुआ था महाभारत का ट्वेंटी सेंचुरी में, या फिर जो क्रिटिकल एडिशन बनाने का काम शुरू हुआ था महाभारत का, वो 1919 में स्टार्ट हुआ था और ये शुरू हुआ था under the leadership of noted scholar V S Sukthankar साहब। वी एस सुक्तांकर साहब की लीडरशिप में आपके दर्जन भर स्कॉलर्स वगैरह की एक टीम बनाई गई और इन लोगों ने जो है फिर ये कार्य शुरू किया था जिसमें महाभारत का जो है क्रिटिकल एडिशन बनाने का प्रोजेक्ट शुरू हुआ था। इसकी अब कई सारी जो स्टेजेस हैं उसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले तो इन्होंने पूरे के पूरे भारतीय उपमहाद्वीप में जो अलग अलग आपके इलाके थे वहां से महाभारत की संस्कृत में जो पांडुलिपियां या जो मैन्यूस्क्रिप्ट्स वगैरह मिल सकती थी उनको उन्होंने इकट्ठा करना शुरू किया। कश्मीर से, कन्याकुमारी से, असम से, बंगाल से, बिहार से, उड़ीसा से, एमपी, यूपी, गुजरात, जो भी इलाके हैं, राजस्थान, बलूचिस्तान और आपका अफगानिस्तान, जहां जहां से आपको जो जो संस्कृत में मैन्यूस्क्रिप्ट्स वगैरह मिल सकती थी महाभारत की, वो सारी की सारी इकट्ठा करी। देश भर से अलग अलग इलाकों से जो आपको संस्कृत में पांडुलिपियां या मैन्यूस्क्रिप्ट्स मिल सकती थी वो ली और उनको इकट्ठा किया। उसके बाद में आपने करा ये कि इनको अलग इन, अब ये सारी की सारी जो मैन्यूस्क्रिप्ट्स थी, जो अलग अलग आपकी पांडुलिपियां थी, इनको पढ़ना शुरू किया और इनको कंपेयर करना शुरू किया। इनको पढ़कर या फिर इनको कंपेयर कर कर उसके बाद में आपने जो कॉमन श्लोक थे या जो सबसे ज्यादा कॉमन वर्सेस वगैरह थी उन सबको इकट्ठा किया, उनका संकलन किया।
एंड इन सारी कॉमन वर्सेस या कॉमन श्लोकों को आपने छापना शुरू किया, इनका पब्लिकेशन शुरू किया। मजे की बात अब देखिए क्या निकल कर आती है। महाभारत कितना आ, कितना बड़ा है, कितना वास्ट है, कितना, कितना इनॉर्मस है, ये अपने को इस बात से समझ में आता है कि सारी पांडुलिपियों को इकट्ठा करके कंपेयर करके जो कॉमन वर्सेस या कॉमन श्लोक हैं, जब उनको छापना शुरू किया गया तो कई सारे वॉल्यूम्स में ये छपकर तैयार हुआ और लगभग तेरह हजार पन्नों में जो है पब्लिकेशन चला गया। ये पूरा का पूरा प्रोजेक्ट कंप्लीट होने में लगभग पचास साल के करीब लग गए। स्पेसिफिकली बोला जाए तो फोर्टी सेवन ईयर्स तक का जो है टाइम पीरियड आपको ये लग, ये करने में लग गया। तो इससे दो बातें जो है बड़े अच्छे से क्लियर होकर आ जाती हैं कि संस्कृत का जो वर्जन है, संस्कृत में जो पांडुलिपियां जो आपको मिली हैं उससे ये समझ में आता है कि कहानी के जो में जो कॉमन एलिमेंट्स वगैरह थे वो पूरे इंडियन सब कॉन्टिनेंट में अलग अलग क्षेत्रों में पाए जाते हैं। ठीक, कहानी का जो कॉमन एलिमेंट्स है, जो मूल कहानी थी, जो नैरेटिव वगैरह था, उसकी बेसिक बातें हिंदुस्तान में कहीं पर भी जो हो वहां पर पाई जाती हैं, पहली बात। और more than half of the thirteen thousand pages had these type of variations which were documented in footnotes and footnotes in appendices to the main text. इसके अलावा जो वेरिएशन वगैरह आपको देखने को मिलता है तो तेरह हजार पन्नों में से जो सात हजार पन्ने के करीब है उसमें सिर्फ वो वेरिएशंस वगैरह जो आपको देखने को मिलते हैं उन्हीं के फुटनोट्स और अपेंडाइसेस वगैरह जो है बनाए गए। तो इससे यह भी समझ में आता है कि मूल कहानी के कॉमन एलिमेंट्स होने के बाद भी वेरिएशन इतने खतरनाक थे कि उनको या इतने ज्यादा जबरदस्त थे, इतने ज्यादा वेरिएशंस थे कि उनको लिखते लिखते सात हजार पन्ने भर गए। ये अपने आप में महाभारत की रिचनेस वगैरह जो है उसके बारे में हमको एक अच्छा खासा इंडिकेशन देता है। तो इस तरीके से जो है आपकी महाभारत का क्रिटिकल एडिशन बनकर तैयार हुआ है। इस तरह से ये जो है जवाब अपन लोग देकर खत्म करेंगे एंड इसी के साथ में अपना जो सेक्शन बी जो है वो भी खत्म हो जाएगा और इसी के साथ में अपना जो पेपर है वो भी खत्म होता है। तो सेक्शन ए जो है वो उसके इक्कीस सवाल या इक्कीस नंबर का अपन ने कर दिया। उसके बाद में अपन लोग गए सेक्शन ई की तरफ में, तो सेक्शन ई के जो पांच नंबर थे वो अपन ने निपटा दिए। फिर अपन लोग गए सेक्शन नंबर सी की तरफ, उसके 24 नंबर में से मैक्सिमम फैच करने की अपन ने कोशिश करी। फिर अपन गए सेक्शन डी की तरफ, उसके 12 नंबर में से मैक्सिमम फैच करने की हमने कोशिश करी। और उसके बाद हम लोग आए सेक्शन नंबर बी की तरफ और सेक्शन नंबर बी के जो 18 नंबर थे उसमें से मैक्सिमम से मैक्सिमम हमने फैच करने की कोशिश करी। और इस तरह से जो है हमने अपने पेपर को कंक्लूड किया। 21 और 5 ये 26 नंबर तो अपने तय हैं, मगर ये जो तरीका या टेक्निक अपन ने इस्तेमाल करी उसके मदद से अपन आंसर्स की राइटिंग इस तरह से की है कि 24 और 12 आपके 36, 36 और 18, 40, 48, 54 मार्क्स वगैरह जो हैं, 54 मार्क्स वगैरह में से अपन ने कोशिश करनी है कि मैक्सिमम से मैक्सिमम जो है अपन फैच कर सके। इस तरीके से जो है अपना ये पेपर होकर खत्म होता है। इस तरह से अपन इस पेपर के कंक्लूजन की तरफ बढ़ते हैं एंड इसी के साथ में अपन अपने सेशन के जो है अंत की तरफ में बढ़ते हैं। तो यहाँ पर अपन लोगों ने अपना जो पेपर वगैरह है इस तरह से अपन, अपन ने जो है इसको कंक्लूड किया है और इस तरह से जो है अपने को आगे बढ़ना है। I am pretty sure कि इससे आपको काफी कुछ इस पर्टिकुलर चैप्टर नंबर थर्ड के बारे में सीखने को मिला होगा जिसके ऊपर अपन ने इस पेपर को बनाया था। अब जो नेक्स्ट अपना सेशन रहेगा जिसमें हम लोग सैंपल पेपर डिस्कस करेंगे वो आपके यूनिट नंबर फोर्थ या फिर थीम नंबर फोर्थ के ऊपर बेस्ड रहने वाला है। अब वो वाला सेशन में आने से पहले मैं आप लोगों से गुजारिश करूंगा कि चैप्टर नंबर फोर का अच्छे से एक बार रिवीजन कर लें। सारे के सारे डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन वीडियोस और उसके वन शॉट रिवीजन वीडियोस को पहले ही अपलोड कर दिया गया है, जाकर उनको देखें, उसकी मदद से अपनी प्रिपरेशन वगैरह को एनहांस करें और उसके बाद में फिर आपका जो चैप्टर फोर या थीम फोर का अपना जो सैंपल पेपर रहेगा उसको करने के लिए फिर अपन लोग मिलेंगे और उसके आगे फिर अपन लोग कंटिन्यू करेंगे। इसके अलावा अगर आप लोगों के मन में कोई और डाउट है, कोई और शंक, कोई और अगर आपके मन में कोई शंका है, कोई और अगर बात है, तो फिर वो आप जो है कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, मैं उसका जवाब दे दूंगा। मगर ये सेशन जो है अपना यहीं पर समाप्त होता है। अब खत्म करने के पहले मैं एक लास्ट बात आपको और बताना चाहूँगा कि Magnet Brains पर आपको जो सारा quality educational content exclusively hundred percent free of cost मिलता है, इसे तीन तरहों से, तरीकों से आप जो है एक्सेस कर सकते हैं। एक तो आप इसे Magnet Brains के यूट्यूब चैनल पर देख सकते हैं, दूसरा आप इसे Magnet Brains की वेबसाइट पर देख सकते हैं, और तीसरा आप Magnet Brains का ऐप डाउनलोड कर कर भी सारे के सारे कंटेंट को एक्सेस कर सकते हैं। ये सारा का सारा कंटेंट आपके फ़ोन पर भी चल, मोबाइल फ़ोन पर भी चल जाएगा, आपके टैबलेट पर भी चल जाएगा, आपके पीसी पर भी चल जाएगा। इसके अलावा आपको रिवीजन वगैरह के लिए बुक्स की ज़रूरत पड़ेगी तो उसके भी डिस्क्रिप्शन में लिंक डले हुए हैं। ये बुक्स आपके हार्ड कॉपी में भी और आपकी सॉफ्ट कॉपी में भी, E-Books के फॉर्म में भी जो है आपको अवेलेबल हैं। अगर आप, अगर आप इनको एक्सेस करना चाहते हैं इनको भी आप जो है जाकर वहाँ से देख सकते हैं। तो इसका जितना हो सके उतना फ़ायदा उठाएं और ये सारा का सारा जो क्वालिटी एजुकेशनल कंटेंट एक्सक्लूसिवली आप लोगों तक फ्री ऑफ कॉस्ट लेकर आया जाता है, इसका जो है आप बेनिफिट लेने की कोशिश करें। जितना हो सके अपने आप को उतना रिच करें, एनरिच करें नॉलेज से, अपने एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन को जितना हो सके उतना ज़्यादा धार दें और तरक्की के रास्ते पर आगे बढ़ते रहें, सफलता के रागे, रा, के रास्ते पर आगे बढ़ते रहें। ज्ञान से बड़ा कोई हथियार नहीं होता, ज्ञान से बड़ा कोई एम्पावरमेंट नहीं होता। जितना हो सके उतना ज़्यादा ज्ञान का संकलन करते चलें एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली जुड़े रहें Magnet Brains के साथ। इसी नोट पे calling it the day and concluding the session. अपना बहुत ध्यान रखना, खुश रहना, पॉजिटिव रहना। चलें मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। थैंक यू, जय हिंद।